जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का Defence wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एंड I hope कि आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और एक दिन आप सभी लोग अपने लक्ष्य को पाने में जरूर कामयाब होंगे। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। वो टॉपिक है जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन Amendments हुए हैं अब तक भारतीय संविधान में, उन सभी के बारे में हम जानेंगे। साथ ही साथ जितने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं संविधान के अंदर, because article को लेकर एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि किस आर्टिकल को समझे, कौन सा आर्टिकल याद रखें, because इतने सारे आर्टिकल्स हैं हमारे संविधान में कि सभी को याद रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए जानना जरूरी हो जाता है कि कौन सा article examination point of view से काफी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ जितने भी आज तक के इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन Amendments हुए हैं वो सारे आज हम देखेंगे, उनके बारे में डिटेल से जानेंगे, because her examination के अंदर सिर्फ मैं आज सीडीएस की बात नहीं करूंगा, सीडीएस के अलावा भी अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन को देखेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को लेकर हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा एक बहुत मेजर टॉपिक है जो पर्टिकुलरली सीडीएस एग्जामिनेशन के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, वो है Emergency प्रोविजंस। जितने भी Emergency Provisions हमारे संविधान के अंदर हैं, बेसिकली तीन तरह की इमरजेंसीज होती है। उन तीन इमरजेंसीज में से जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है वो काफी लंबे समय से भी चर्चा में रही थी। एक चर्चा ये चल रही थी कि कोविड नाइनटीन के बाद भारत के अंदर फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू की जा सकती है, तो ये अंदेशा है इस बार कि शायद फाइनेंशियल इमरजेंसी से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा भी जो हमारी नेशनल इमरजेंसी है, प्रेसिडेंट रूल है, उसके बारे में भी हम यहां पर जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के लेक्चर को। सबसे पहले अगर हम बात करें कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता क्या है, संविधान में संशोधन करना जरूरी भी क्यों है और यह बेसिकली होता क्या है। देखिए, अमेंडमेंट का सीधा सीधा हिंदी में मतलब होता है संशोधन करना, किसी नई चीज को ऐड करना। जब हमारे देश का संविधान बना उस समय हमारे संविधान निर्माताओं को यह चीज पता थी कि जैसे जैसे समय बीतता जाएगा संविधान में भी चेंजेस लाने की जरूरत पड़ेगी। टाइम के साथ चीजों को चेंज करना बहुत जरूरी होता है। इसीलिए उन्होंने हमारे संविधान के पार्ट ट्वेंटी में, याद रखिएगा पार्ट याद रखिएगा, कहीं एग्जाम्स में पूछा गया है, पार्ट ट्वेंटी के अंदर एक आर्टिकल जोड़ा, वो आर्टिकल था आर्टिकल 368, और उस आर्टिकल 368 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की प्रोसेस के बारे में बताया कि कैसे संविधान में संशोधन किया जा सकता है। अब सवाल ये उठता है कि क्या संविधान में हर चीज को संशोधित किया जा सकता है, क्या संविधान में कुछ भी अमेंड किया जा सकता है? तो ऐसा नहीं है। संविधान के जो बेसिक फीचर है, जो डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक फीचर है, जो कि केशवानंद भारती केस के अंदर प्रॉपरली डिक्लेयर किया गया था, बताया गया था, उन चीजों को आप अमेंड नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर बात की जाए कि हमारे देश की यूनिटी है, सोवरेनिटी है, सेकुलरिज्म है, आप इसको अमेंड नहीं कर सकते हैं। हाँ, इसके अलावा संविधान में कुछ चीजें ऐसी हैं जिन्हें अमेंड किया जा सकता है, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं पहले संवैधानिक संशोधन की, जो कि 1951 के अंदर आया था।
देश आजाद हुआ 26 जनवरी 1950 को पूरे देश में संविधान लागू हो गया। पर संविधान लागू होने के बावजूद भी देश में कई सारी समस्याएं थी। पहली जो सबसे बड़ी समस्या थी वो थी जमींदारी सिस्टम। जमींदारी सिस्टम एक ऐसा सिस्टम था जो इसके द्वारा कई ऐसे हमारे देश के किसान थे जिन पे कई तरीके से अत्याचार किया जा रहा था। इस सिस्टम को हटाने की बहुत ज्यादा जरूरत थी। पर जब भी सरकार ऐसा कोई कदम उठाती, जमींदारी सिस्टम को अबॉलिश करने की बात करती या कोई कदम उठाती, यहां पर एक आर्टिकल आड़े आ जाता, वो आर्टिकल था आर्टिकल 31, जो कि किसकी बात कर रहा था, राइट टू प्रॉपर्टी की बात कर रहा था। अब सरकार ने कई सारे ऐसे कानून लाने की कोशिश भी की, पर हर बार जब हाई कोर्ट्स के अंदर केस जाते थे तो कोई ना कोई पेच फंसी जाता था। उस समय पर हमारे जो प्रधानमंत्री थे वो थे जवाहरलाल नेहरू जी। उन्हें ये बात समझ में आ गई कि जमींदारी सिस्टम अगर हमारे देश से हटाना है तो संविधान में एक संशोधन करना जरूरी हो जाएगा। इसीलिए पहला संवैधानिक संशोधन किया गया 1951 में, मतलब आजादी के एक साल बाद ये कर दिया गया। और इस सिस्टम के थ्रू या कह सकते हैं कि इस अमेंडमेंट के थ्रू एक नया शेड्यूल जोड़ा गया, शेड्यूल 9। जब हमारा संविधान बना था उस समय पर संविधान में 8 शेड्यूल थे, आज 12 है। तो 8 के बाद जो नवा शेड्यूल जोड़ा गया उस शेड्यूल में एक चीज सबसे बड़ी की गई, वो ये था कि अबॉलिशन ऑफ जमींदारी सिस्टम। इसके अलावा भी कई सारे सब्जेक्ट उसके अंदर थे, पर सबसे बड़ी बात की गई कि जो अबॉलिशन किया गया जमींदारी सिस्टम का, साथ ही साथ लैंड रिफॉर्म्स को भी लेकर आया गया। इसके साथ आर्टिकल 31 जो कि राइट टू प्रॉपर्टी की बात करता है उसको भी लिमिट किया गया था इसी अमेंडमेंट के द्वारा। याद रखिएगा नाइन्थ शेड्यूल के अंदर जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि बात की जाए लैंड रिफॉर्म्स इसके अंदर है, जमींदारी सिस्टम का अबॉलिशन इसके अंदर है, वो जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत नहीं आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है, जुडिशियल रिव्यू के अंडर हमारा नाइन्थ शेड्यूल नहीं आता है। इसके अलावा जो दूसरी बड़ी हमारे देश में समस्या थी वो समस्या थी हमारे देश में समाज के उन वर्ग को आगे बढ़ाना जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, जो कि सोशली बैकवर्ड है। इसलिए हमारे संविधान के अंदर, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 15 में एक नया सब क्लॉज जोड़ा गया। वो सब क्लॉज था आर्टिकल 15 सब क्लॉज 4। इस सब क्लॉज 4 को जोड़कर यह पावर दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट को और स्टेट्स गवर्नमेंट को कि वो सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्वेशन का प्रोविजन कर सकते हैं, जो कि बहुत बड़ी बात थी। और ये कहीं ये कह सकते हैं कि ये चीज जरूरी भी थी। अगर बात की जाए हम 1951 के बारे में तो ये चीज बहुत जरूरी थी। इसके अलावा आर्टिकल 19 में जो freedom of speech and expression की बात की गई है उसमें तीन नए रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए गए। देखिए आर्टिकल 19 में जो freedom of speech and expression की बात की गई है उसका कई लोगों ने मिसयूज किया था 1950 के बाद। दैट्स वाई इन तीन नए रिस्ट्रिक्शंस को, तीन नए ग्राउंड्स को लगाना यहां पर बहुत जरूरी था। इसके अलावा भी बहुत सारे चेंजेस इसके अंदर किए गए, जैसे आर्टिकल 85 के अंदर एक चेंज किया गया कि जो मैक्सिमम गैप होता है दो सेशंस के बीच में वो छह महीने से ज्यादा नहीं हो सकता। इसके अलावा आर्टिकल 87 के अंदर भी एक बात कही गई कि जो देश के राष्ट्रपति होंगे वो लोकसभा के पहले सेशन को और हर साल होने वाले हर साल के पहले सेशन को वो संबोधित करेंगे। ये चीज यहां पर कही गई थी, पर इंपॉर्टेंट जो चीजें थी वो यहां पर मैंने आपको बता दी है। इसके बाद हम बढ़ते हैं, काफी इंपॉर्टेंट संवैधानिक संशोधन है ये सेवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट दो हजार, अ, नाइनटीन 1956। सातवां संवैधानिक संशोधन 1956 का, इसमें कई सारी चीजें ऐड की गई, पर जब भी ये संवैधानिक संशोधन या ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आपके माइंड में आता है, आपको एक ही चीज याद आनी चाहिए, वो है भाषा के आधार पर लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर स्टेट का डिस्ट्रीब्यूशन। बिकॉज इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। देखिए, जैसे ही हमारा देश आजाद हुआ, आजादी के बाद ही भाषा के आधार पर लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर स्टेट्स को डिवाइड करने की मांग उठने लगी, स्टेट्स को बनाने की मांग उठने लगी। और पहला बार जो राज्य बना था भाषा के आधार पर वो था आंध्र प्रदेश। इसके लिए 1953 में एक कमीशन को सेटअप किया गया। उस कमीशन का नाम था फजल अली आयोग। ओके, याद रखिएगा फजल अली उसके चेयरमैन थे, तो एक कमीशन को जो नॉर्मल लैंग्वेज में फजल अली आयोग के नाम से भी जाना जाता है। 1955 में इस कमीशन ने, सितंबर 1955 में इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट करी। हालांकि इस कमीशन में रिपोर्ट ने, रिपोर्ट के अंदर इस कमीशन ने यह कहा था कि भाषा के आधार पर राज्यों को नहीं बनाना चाहिए। इसके बाद कई आंदोलन हुए और आंध्र प्रदेश पहला राज्य बना भाषा के आधार पर। इस अमेंडमेंट के बाद मेजर चीज ये आई थी, याद रखिएगा कि इस पूरे कमीशन के बाद भी एक एक्ट लाया गया। वो एक्ट क्या था? स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। और इस अमेंडमेंट के द्वारा पहली बार, याद रखिएगा, पहली बार हमारा जो देश पार्ट्स में डिवाइड था, चार पार्ट्स के अंदर डिवाइड था, part A, part B, part C और पार्ट डी, उन पार्ट्स को हटा के पहली बार भाषा के आधार पर लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर 14 स्टेट्स और 6 यूटीज की स्थापना की गई। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट आता है, याद रखिएगा यहां पर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आ जाएगा, फजल अली आयोग आ जाएगा, और एक पॉइंट याद रखिएगा वो होगा आपका 14 स्टेट्स एंड 6 यूनियन टेरिटरीज। इसके बाद और क्या चीजें ऐड की गई, और भी कई चीजें ऐड की, जैसे कि provided for the establishment of a common high court for two और मोर स्टेट्स। ये इसका सबसे बड़ा एस्टेब्लिशमेंट किया गया कि दो या दो से ज्यादा राज्यों के लिए एक कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है। जरूरी नहीं होगा कि एक राज्य का एक ही हाई कोर्ट हो, एक या दो या दो से ज्यादा राज्यों के लिए कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है। इसके अलावा extended the jurisdiction of high courts to union territories, जो हाई कोर्ट का ज्यूरिडिक्शन था उसको बढ़ा के यूटीज तक किया गया, सिर्फ स्टेट तक उनका ज्यूरिडिक्शन नहीं रहा, यूनियन टेरिटरीज तक उनका ज्यूरिडिक्शन किया गया। साथ ही साथ इसमें एक बहुत मेजर चेंज किया गया था कि पहले हाई कोर्ट के जो जजेस थे जो कहीं और काम नहीं कर सकते थे, सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे वो कहीं और प्रैक्टिस नहीं कर सकते थे, बट यहां पर एक्टिंग जजेस का प्रावधान लाया गया कि provided for the appointment of additional and acting जजेस to of the high courts की जो हाई कोर्ट्स के जजेस हैं वो दूसरी जगह पर जाकर भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, इसकी बात यहां पर की गई थी। तो कई सारे अमेंडमेंट्स इसके द्वारा लाए गए, कई चेंजेस यहां पर लाए गए थे। इसके बाद हम बात करें नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1960 का। देखिए इसमें बहुत डिटेल में हम नहीं जाएंगे, इसमें बहुत मेजर चीज हुई थी, वो थी नेहरू नून एग्रीमेंट जो कि 1958 के अंदर हुआ था। Facilitated the secession of the Indian territory of Berubari Union located in the West Bengal to Pakistan as provided in the Indo-Pakistan Agreement. Indo-Pakistan Agreement 1958 Berubari case जो कि लैंड को लेकर था, उस लैंड के मामले को सेटल किया गया था इस अमेंडमेंट के द्वारा। हम अभी डिटेल में नहीं जाएंगे, जब आप क्लासेस के अंदर आएंगे तो उस टाइम पर मैं आपको बहुत डिटेल में इसके बारे में बताऊंगा। इसके बाद आता है दसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1961, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Incorporation of Dadra Nagar and Haveli as a union territory consequence to acquisition from the Portuguese. Portuguese के अधीन सबसे पहले दादर नागर हवेली आती थी, पोर्चुगीज से उसको ले लिया गया। ऑब्वियसली हमारा देश था, हमारी जमीन थी, हमने उनको छीन लिया, हमने उसको ले लिया और उसको यूटी बना दिया गया था। तो क्वेश्चन अगर ऐसा आता है कि दादर एंड नागर हवेली को यूटी कौन से अमेंडमेंट के द्वारा बनाया गया, तो याद रखिएगा वो अमेंडमेंट है टेंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, दसवां संवैधानिक संशोधन 1961 का। इसके बाद हमारा आता है eleventh constitution amendment act 1961, change the procedure of the election of vice president by providing for an electoral college instead of a joint meeting of the two houses of the parliament. काफी इंपॉर्टेंट रहा ग्यारहवां संवैधानिक संशोधन जो कि हुआ था 1961 के अंदर। इसमें क्या किया गया, पहले जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होते थे वो ज्वाइंट सिटिंग के द्वारा कर लिए जाते थे कि राज्यसभा लोकसभा दोनों के सदस्य मिले और चुन लिया कि वाइस प्रेसिडेंट कौन होगा, इस तरीके से किए जाते थे। पर इसमें चेंजेस लाया गया और जो वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन का प्रोसेस था उसे प्रॉपरली चेंज किया गया। इलेक्शन का प्रोसेस क्या है मैंने आपको काफी डिटेल में बताया लेक्चर्स के अंदर कि लोकसभा राज्यसभा, ध्यान से सुनिएगा, लोकसभा प्लस राज्यसभा के दोनों मेंबर्स, दोनों मतलब यहां पर इलेक्टेड प्लस नॉमिनेटेड, दोनों ही मेंबर्स यहां पर पार्टिसिपेट करते हैं वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट चीज है कि इलेक्टेड हो या नॉमिनेटेड हो, दोनों ही मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। यहां पर स्टेट असेंबलीज के मेंबर्स का पार्टिसिपेशन नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। दूसरा था हमारा ट्वेल्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1962। इस, इसके द्वारा incorporated Goa Daman Diu in the Indian Union. हमने भारत के अंदर गोवा और दमन दीव को मिला लिया था। अब मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि गोवा और दमन दीव की जब हम बात करते हैं तो कौन सी कंट्री वहां पर थी, कौन सी कंट्री से हमने उससे लिया है, कौन से देश के लोग वहां पर थे। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है आपसे। आगे बात की जाए थर्टींथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1962 में हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और नागालैंड से रिलेटेड है। देखिए कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर ये पूछा गया है, जब भी नॉर्थ ईस्ट की बात आएगी वो हमेशा इंपॉर्टेंट हो जाएगी बिकॉज उसको लेकर कई सारे अमेंडमेंट्स किए गए हैं, कुछ स्पेशल प्रोविजंस भी है और यहां पर भी सेम हुआ है। इस संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो कि 1962 में हुआ था, नागालैंड को राज्य का दर्जा दिया गया। सबसे पहली बात यह थी, give the status of a state to Nagaland, Nagaland को राज्य का दर्जा दिया गया। साथ ही साथ कुछ स्पेशल प्रोविजंस भी प्रोवाइड किए गए नागालैंड के लिए। हम सभी जानते हैं कि हमारे संविधान के अंदर जो कुछ शेड्यूल्स हैं, बेसिकली फिफ्थ शेड्यूल की बात की जाए और सिक्स्थ शेड्यूल की बात की जाए, दोनों शेड्यूल्स में से जो छठवां शेड्यूल है वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है नॉर्थ ईस्ट को लेकर। तो नॉर्थ ईस्ट को लेकर जब भी कोई अमेंडमेंट होता है या कोई भी शेड्यूल है याद रखिएगा, उसको ध्यान से पढ़ के जाइएगा, बिकॉज ये वो एरियाज होते हैं जिनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस करना जरूरी होते हैं। ट्राइबल्स वहां पर ज़्यादा है, ट्राइबल एरिया ज़्यादा है और स्पेशल प्रोविजन उस एरिया को करना बहुत ज़रूरी है ताकि वहाँ की संस्कृति को संजो के रखा जा सके। इसके बाद आता है फोर्टीन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1962 के अंदर आया, काफ़ी आसान है, पौंडीचेरी से रिलेटेड है। पौंडीचेरी को इनकॉर्पोरेट किया गया और भारत के अंदर मिला लिया गया। बताइए कौन सी कंट्री का राज था वहां पर पौंडीचेरी के ऊपर, जहां पर हमने उस कंट्री से पौंडीचेरी को भारत में मिला लिया। किससे मिला है? चौदहवें संवैधानिक संशोधन 1962 से। इसके बाद आता है ट्वेंटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, छब्बीसवां संवैधानिक संशोधन, ईयर इसका है 1971। Abolish the privy purse and privileges of the forms formal rurals and the princely states. देखिए हम सभी जानते हैं कि भारत के आजाद होने के बाद भी भारत के अंदर प्रिंसली स्टेट्स थे, ऐसे राज्य जहां पर राजाओं का राज चलता था। नवाब्स की बात कर ली जाए, निजाम्स की बात कर ली जाए, अब उनको कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस दिए गए थे, कुछ एडवांटेज दिया गया था, कुछ अमाउंट या मनी उनको दी जाती थी, हटा दिया गया बिकॉज अब उसकी जरूरत नहीं थी। ये कब हुआ? 1971 में। आजादी के बाद इस चीज की जरूरत नहीं थी। पहली बात तो ये हमारे यूनियन के लिए बहुत बड़ा खतरा थी कि भारत एक राज्यों का संघ है, वहां पर एक ही सरकार होनी चाहिए, बट प्रिंसली स्टेट्स अगर वहां पर है तो कहीं ना कहीं वो एक गलत संदेश दे रहा था। दैट्स वाई यहां पर जितने भी प्रिविलेजेस दिए जाते थे प्रिंसली स्टेट्स को, वो सारे प्रिविलेजेस वापस ले लिए गए, अबॉलिश कर दिया गया 26 संवैधानिक संशोधन 1971 के द्वारा। हालांकि इसका काफी विरोध भी हुआ, पर भारत सरकार ने इस चीज को बहुत ही अच्छे से संभाल लिया था। इसके बाद हम बात करते हैं थर्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1973 की, काफी इंपॉर्टेंट है। ये सीधा सीधा बात करता है लोकसभा की सीट्स की। क्या कहा जा रहा है इसमें? Increase the number of Lok Sabha seats from 525 to 4 545। Lok Sabha की जो सीट्स थी उनको बढ़ा दिया गया था। पहले कितनी थी? पहले थी 525, अब उसको कर दिया गया 545। याद रखिएगा मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स लोकसभा की कितनी दी गई है? 552 दी गई है। अगर हम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स को काउंट करते हैं तो दो सीट्स उनकी काउंट करते हैं तो मैक्सिमम 552 है। और याद रखिएगा पहले कितनी दी गई थी? पहले जो कहा गया था वो ये कहा गया था कि लोकसभा की जो सीट्स होगी वो 525 होगी। देखिए मैक्सिमम हमेशा उतनी रहती है, मैक्सिमम उतनी ही रहेगी, पर इस टाइम तक कितनी होनी है वो अलग अलग तरीके से डिसाइड किया जाता है। तो कितना डिसाइड किया गया था पहले? 525 था। उसके बाद यहां पर थर्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा उसे 545 कर दिया गया था। आज कितनी है बताइएगा मुझे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा जा सकता है, अमेंडमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करते हैं थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट। दोनों ही अमेंडमेंट, जब मैं थर्टी फिफ्थ की बात करता हूं और बात करता हूं थर्टी सिक्स्थ की, दोनों ही संवैधानिक संशोधन सिक्किम से जुड़े हुए हैं। एनडीए में प्रीवियसली क्वेश्चन पूछा गया है इन दोनों ही अमेंडमेंट्स को लेकर। अगर आपको एग्जैक्टली अमेंडमेंट्स याद नहीं भी रहे तो याद रखिएगा 35 की मैं बात करूंगा, 36 की मैं बात करूंगा, दोनों ही अमेंडमेंट जुड़े हुए हैं सिक्किम राज्य से। सिक्किम राज्य से जब भी कोई अमेंडमेंट आता है सबसे पहले आपको याद रखना है थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1970।
का। ऐसा क्यों? बिकॉज इस अमेंडमेंट के द्वारा आप ध्यान से इसे पढ़िएगा, made Sikkim a full fledged state of the Indian Union. सीधी सीधी बात यहां पर यह की गई है कि सिक्किम को एक राज्य का दर्जा दे दिया गया था, फुल फ्लेजेड स्टेट का दर्जा दिया गया है थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से। अब छत्तीसवें संशोधन में यह है तो पैंतीसवें में के अंदर क्या है? थर्टी फाइव कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किस बारे में बात करता है? ये बात करता है termination of the protectorate state of Sikkim and conferred the status of an associate state. देखिए, एक प्रोटेक्टरेट स्टेट का दर्जा उसके ऊपर से हटा दिया गया था कि वो भारत सरकार के प्रोटेक्शन में है, पहले ये दर्जा था सिक्किम का, पर इस अमेंडमेंट के द्वारा यह दर्जा हटा दिया गया और भारत सरकार का एक एसोसिएट स्टेट इसे बना दिया गया था। कौन से अमेंडमेंट के द्वारा? थर्टी फिफ्थ के द्वारा। पर थर्टी सिक्स ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? Because thirty six constitution amendment act के द्वारा सिक्किम को फुल फ्लेज स्टेट का दर्जा दे दिया गया था। दैट्स वाई ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा है थर्टी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1975, एक ऐसा संवैधानिक संशोधन जो बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी के अंदर रहा था। हालांकि बहुत सारे चेंजेस भी किए गए। फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1978 के द्वारा बहुत सारे चेंजेस किए गए। दो संवैधानिक संशोधन ऐसे हैं जो काफी कंट्रोवर्सी में भी रहे हैं। कुछ चीजें उनकी अच्छी थी पर कुछ चीजें सही नहीं थी, जिसको बाद में चेंज किया गया। एक था थर्टी एथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि हुआ था 1975 के अंदर। दूसरा था फोर्टी सेकंड, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन जो कि 1976 का था। याद रखिएगा, इमरजेंसी के टाइम की मैं बात कर रहा हूं। दैट्स वाई इन सारे अमेंडमेंट्स को बहुत ही कंट्रोवर्शियल माना जाता है। अब देखिए थर्टी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू क्या किया गया था। पहली चीज, made the declaration of emergency by the president non justiciable. President किसी भी ग्राउंड पे अगर इमरजेंसी डिक्लेयर करते हैं देश के अंदर तो उनके जो ग्राउंड से वो नॉन जस्टिसेबल होंगे। इसका मतलब ये है कि हम उनके ग्राउंड्स के ऊपर किस ग्राउंड पे उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर की है हम सवाल नहीं उठा सकते, ना ही हम सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, ना ही हाई कोर्ट में जा सकते हैं। ऑब्वियसली ये चीज गलत थी और इसका मिसयूज भी किया जा सकता था और किया भी गया। नेक्स्ट जो इसमें चीज की गई थी वो ये थी कि made the promulgation of the ordinance by the president, governor of the administration of the union territories non justiciable. मतलब सीधी सीधी बात है, अगर ऑर्डिनेंस डिक्लेयर किया जा रहा है प्रेसिडेंट के द्वारा, आर्टिकल 123 ऑर्डिनेंस की बात करता है, प्रेसिडेंट के पावर की बात करता है, और आर्टिकल 213 गवर्नर के ऑर्डिनेंस की बात करता है, तो दोनों ही के पावर में यह चीज कर दी गई थी कि अगर वो ऑर्डिनेंस डिक्लेयर कर रहे हैं तो वो उनका ऑर्डिनेंस भी नॉन जस्टिसेबल होगा। मतलब कल से या यह कह दिया जाए कि प्रेसिडेंट ने कुछ भी बोल दिया, किसी भी बात को लेकर ऑर्डिनेंस दे दिया, तो उसको मानना पड़ेगा देशवासियों को, आप उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते। ये चीज कर दी गई थी थर्टी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा। इसके बाद empowered the president to declare different proclamations of national emergency on different grounds simultaneously.
अलग अलग ग्राउंड्स के ऊपर नेशनल इमरजेंसी वो डिक्लेयर कर सकते थे, कोई भी फिक्स्ड ग्राउंड नहीं था, अलग अलग ग्राउंड्स के ऊपर वो नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते थे। अब देखिए ये जो चीज की जा रही थी इससे तो सीधा सीधा समझ में आ रहा था कि सरकार कहीं ना कहीं देश को अपने हाथ में लेना चाह रही थी और ये चीज बहुत गलत थी। इसमें काफी चेंज भी लाए गए। दैट्स वाई मैंने आपको कहा था कि थर्टी एट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो है, जो कि 1975 के अंदर आया था, वो काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल था। इसके बाद आता है हमारा एक काफी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जिसे लघु संविधान के नाम से जाना जाता है, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। कई बार हमने इसका जिक्र भी किया है, कई चीजें इसकी आई भी हैं और याद रखिएगा इस पूरे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के लेक्चर का ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है, बिकॉज बयालीसवां संवैधानिक संशोधन फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 एक ऐसा अमेंडमेंट है जिसको लेकर आप किसी भी एग्जामिनेशन में देख लीजिए, हर एग्जामिनेशन में इस संवैधानिक संशोधन को लेकर कई बार प्रश्न पूछे गए। दैट्स वाई इसे पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत सारी चीजें इसके द्वारा ऐड की गई थी, पर हमारा जो फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1978 में आया इमरजेंसी के बाद, उस अमेंडमेंट के द्वारा जो कई सारी चीजें बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जोड़ दी गई थी उन्हें हटा भी लिया गया था। ओके, ये भी काफी कंट्रोवर्सी के अंदर रहा था। क्यों रहा था? इमरजेंसी के टाइम पे जितने भी अमेंडमेंट्स आए हैं वो हमेशा कंट्रोवर्सी में ही रहे हैं। दैट्स वाई ये भी काफी कंट्रोवर्सी के अंदर रहा था। चलिए पढ़ते हैं इसके अंदर क्या क्या थी। सबसे पहली चीज, प्रियम्बल के अंदर तीन नए शब्द जोड़े गए इस संवैधानिक संशोधन के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, देखिएगा इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आ जाएगा। प्रियम्बल में तीन नए शब्द जोड़े गए, कौन कौन से थे? सबसे इंपॉर्टेंट शब्द सेकुलरिज्म को जोड़ा गया, के बाद सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी, ये तीन नए शब्दों को जोड़ा गया था। सेकुलरिज्म एक ऐसा शब्द जिसके बारे में यह कहा जाता है कि जब संविधान बना तो सेकुलरिज्म था ही नहीं, पर ऐसा नहीं है। आप देखेंगे डीपीएसपी के अंदर, directive principle of state policies के अंदर और साथ ही साथ फंडामेंटल राइट्स के अंदर भी भले ही सेकुलरिज्म वर्ड एग्जैक्टली नहीं दिया गया है पर सीधे सीधे उसकी बात की गई है। तो दैट्स वाई ऐसा नहीं था कि सेकुलरिज्म था ही नहीं संविधान में जब बना था, ऐसा नहीं था। कई लोग ऐसा बोलते हैं पर वो गलत बोलते हैं। सेकुलरिज्म वर्ड डायरेक्टली नहीं था बट इनडायरेक्टली कई सारे प्रोविजंस के अंदर सारे धर्मों को एक समान ही माना गया था। ओके, जब हमारे देश का संविधान बन रहा था तो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स को पता था कि देश में इतने सारे धर्मों के लोग एक साथ रहते हैं, तो सेकुलरिज्म जैसी चीज को ना लेना ये तो पॉसिबल ही नहीं था। इसके बाद अगर हम बात करें, दूसरी चीज थी कि हमारे संविधान में फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर 1976 के अंदर ही। तो ये वही साल था जब सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। हालांकि उन्होंने तो आठ फंडामेंटल ड्यूटीज को इनकॉर्पोरेट करने की बात कही थी और ये भी कहा था कि जितनी भी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं उनको पनिशेबल बना दीजिए और जितनी भी ड्यूटीज हैं they should be enforceable by court of law. मतलब फंडामेंटल ड्यूटीज को संविधान के द्वारा या सीधा सीधा कहा जाए कि हमारे जो देश की जस्टिस है, जुडिशरी है, वो इन्फोर्स कर सकती है, लोगों को मानना ही होगा और जो नहीं मानेगा उसके ऊपर पनिशमेंट या फाइन भी लगाया जा सकता है। हालांकि सरकार ने इन रिकमेंडेशंस को नहीं माना और फाइनली दस फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया था।
आज के टाइम पे 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। इसके बाद हम बात करें तो एक नया पार्ट जोड़ा गया था पार्ट फोर ए, और साथ ही साथ एक नया आर्टिकल जोड़ा गया था आर्टिकल 51 ए। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि exclusively made cabinet advice binding on the president, मतलब ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर हमारी जो कैबिनेट है या जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो जो भी एडवाइस देगी हमारे देश के राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को उन एडवाइस को मानना ही पड़ेगा, ही इज बाउंड। समझिए, मतलब सीधी सीधी बात यह है कि प्रेसिडेंट के पावर को लिमिट कर दिया गया था और पार्लियामेंट के पावर को, संसद के पावर को यहां पर बढ़ा दिया गया था, जो सीधा सीधा दिख रहा है यहां पर। नेक्स्ट चीज जो यहां पर की गई वो थी by adding part 14 A, it provided for administrative tribunals and tribunals for the other matters. Basically यहां पर एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स को एस्टैब्लिश करने की बात की गई थी, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी थी, और एक नया पार्ट भी जोड़ा गया था। पार्ट कौन सा था यहां पर याद रखिएगा, part 14 A. Next, it freezes the seats for the Lok Sabha and state legislative assemblies census till 2001 on the basis of 1971। जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज थी, हमारी जो विधानसभा थी और लोकसभा की सीट्स थी, उनको फ्रीज कर दिया गया और जो सेंसस लिया गया, जो जनगणना ली गई थी, वो कौन सी ली गई थी, 1971, ऑन द बेसिस ऑफ 1971, और 2001 तक सीट्स को फ्रीज कर दिया गया था। काफी इंपॉर्टेंट चीज है ये और कई बार ये पॉइंट एग्जामिनेशन के अंदर पूछा भी गया है। इसके बाद बात की जाए restricted the judicial review for the constitutional amendment act, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज थी और काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी के अंदर भी रही थी। इसका मतलब बेसिकली ये था कि भारत सरकार अगर संविधान में संशोधन करती है किसी भी तरीके का, तो वो संशोधन को लेकर जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता। मतलब ये तो सीधी सीधी बात ये थी कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है, जो हाई कोर्ट है, उनका जो जुडिशियल रिव्यू का पावर है, उस पावर को ही पूरी तरीके से हटा दिया गया था कि सरकार कुछ भी अमेंडमेंट लेकर आ जाएगी, कुछ भी चेंजेस कर लेगी, पर आप उस चेंज के अगेंस्ट, उस कानून के अगेंस्ट आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते। और इसका विरोध सबसे ज्यादा किया गया था कि restricted the judicial review for the constitutional amendment act, कि संविधान संशोधन को लेकर अगर संविधान में कोई संशोधन करके कोई नया कानून बनाया गया है तो उसको लेकर जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता। तो जुडिशियल रिव्यू का फिर मतलब ही क्या रहेगा। इसके बाद हम बात करते हैं limited the power of judicial review and writ jurisdictions of the Supreme Court and High Courts. High Court और सुप्रीम कोर्ट की पावर को लिमिट कर दिया गया था। जैसे पहले कैसे लिमिट करा कि जुडिशियल रिव्यू उन कानूनों के ऊपर लागू नहीं होगा जिन्हें संविधान के द्वारा संशोधन करके लाया गया या संविधान में संशोधन करके जो कानून बनाया गया है उन कानून के ऊपर जुडिशियल रिव्यू लागू नहीं होगा। इसके अलावा भी जो पांच रिट्स होती हैं उन रिट्स को भी लिमिटेड कर दिया गया था। मतलब सीधी सीधी यहां पर सुप्रीम कोर्ट और high court, that means judicial power को लिमिट करने की कोशिश की गई थी। इसके बाद increase the tenure of Lok Sabha, Lok Sabha का जो कार्यकाल था उसको पांच साल से बढ़ा के छह साल कर दिया गया था। बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि लोकसभा का जो टेन्योर, जो नॉर्मल कंडीशन के अंदर आज भी हम देखते हैं पांच साल ही होता है, उस टेन्योर को पांच साल से बढ़ाकर छह साल कर दिया गया था। कौन से अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा? फोर्टी सेकंड, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। इसके बाद डीपीएसपी के अंदर कुछ नए डीपीएसपी को ऐड किया गया था। वो क्या क्या थे हमने डिटेल के अंदर भी पढ़े, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट था equal justice and free legal aid. मुझे इनके आर्टिकल्स बताते जाइएगा बिकॉज मैंने डिटेल में आपको बता दिया है क्या क्या ऐड किया गया था। Equal justice and free legal aid, इसके अलावा participation of workers in the management of the industries and protection of the environment, forest and wild life, ये चीजें ऐड की गई थी। इसके बाद बात करें, बहुत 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 एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर की गई थी, वो ये थी कि provided the proclamation of national emergency now for a part of the territory of India. कि जो नेशनल इमरजेंसी की जब भी हम बात करते हैं, जो कि आर्टिकल 352 के अंदर आती है, इसी लेक्चर में हम आगे पढ़ेंगे भी, कि जो नेशनल इमरजेंसी है उसे पूरे भारत के अलावा भी किसी एक पर्टिकुलर एरिया के लिए भी डिक्लेयर किया जा सकता है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा ये चीज तय कर ली गई थी कि जो नेशनल इमरजेंसी है वो पूरे देश के अलावा किसी पर्टिकुलर एरिया के लिए भी घोषित की जा सकती है। तो क्या आज नेशनल इमरजेंसी को किसी पर्टिकुलर एरिया के लिए डिक्लेयर किया जा सकता है? इसका जवाब है हाँ। आज के समय पर भी किसी भी देश की, किसी भी देश की तो बात नहीं करूंगा, हमारे देश में नेशनल इमरजेंसी को एक पर्टिकुलर एरिया के लिए डिक्लेयर किया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसके बाद raise the one time duration of the president rule in a state from six months to one year. देखिए प्रेसिडेंट रूल का जो टेन्योर है, जो ड्यूरेशन है, आज के टाइम पे कितना होता है? छह महीने होता है। कि एक बार प्रेसिडेंट रूल लग गया तो छह महीने तक रहेगा। इस अमेंडमेंट के द्वारा यह चीज कर दी गई थी कि उस छह महीने को बढ़ा के एक साल कर दिया गया था कि अगर एक बार प्रेसिडेंट रूल लगा तो वो एक साल तक रहेगा, है ना, उसको रिवोक भी किया जाएगा तो वो एक साल तक फिर रहेगा ही रहेगा। ये चीज की गई थी। दैट मीन्स आप सीधा सीधा देखिएगा कि पार्लियामेंट के पावर को इंक्रीज करने की बात की जा रही थी यहां पर। Created the All India Judicial Services, All India Judicial Services को भी इसी अमेंडमेंट के द्वारा क्रिएट किया गया था, बनाया गया था। ये वाला जो पॉइंट है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। इसके बाद हम बात करते हैं, जी अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट ही चल रहा है। हमारे सेवंथ शेड्यूल के अंदर जहां पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स की बात की गई है, distribution of power between the state and the central, इसकी बात की गई है। सेवन शेड्यूल में जहां पर तीन लिस्ट देकर रखी है, कौन कौन सी लिस्ट है? यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और कॉन्करेंट लिस्ट है। यूनियन लिस्ट पे जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार को होता है। स्टेट लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकारों को होता है। और कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है और राज्य सरकारें भी कानून बना सकती हैं। हाँ, कुछ स्पेसिफिकली चीजें होती है जैसे इमरजेंसी के टाइम पे याद रखिएगा स्टेट लिस्ट के ऊपर भी केंद्र सरकार कानून बना सकती है। जी हाँ, ये प्रोविजन है।
अब इस अमेंडमेंट की बात कर ली जाए, इस अमेंडमेंट के द्वारा पांच ऐसी चीजें थी, ध्यान से सुनिएगा, पांच ऐसे सब्जेक्ट थे पर्टिकुलरली जो पहले सिर्फ और सिर्फ स्टेट लिस्ट के अंदर ही थे, उन्हें स्टेट लिस्ट से शिफ्ट कर दिया गया कौन से लिस्ट में, कॉन्करेंट लिस्ट में। मतलब अब इन सब्जेक्ट के ऊपर राज्य सरकार के अलावा केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। वो सब्जेक्ट कौन कौन से थे? Education, forest, protection of wild animals and birds, weight and measurement, and administration of justice, constitution and organization of all courts except the Supreme Court and the High Court की administration of justice, constitution and organization of all courts except the Supreme Court and the High Courts. Exception याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का एडमिनिस्ट्रेशन नहीं किया जा सकता है, है ना, उसको लेकर कानून नहीं बना सकते, पर्टिकुलरली बात की जा रही है। बाकी सबऑर्डिनेट कोर्ट्स अगर हैं तो उनको लेकर राज्य सरकारें कानून बना सकती है, केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है उनके एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर। याद रखिएगा, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इसमें नहीं आते हैं। आगे हम बात करते हैं, आगे बात की जाए फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1978 की। इस अमेंडमेंट के द्वारा कई ऐसी चीजें थी जो बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के अंदर थी, उसे चेंज कर दिया गया, उसे हटा दिया गया, जो जरूरी भी थी। जैसे बात की जाए change the term of the Lok Sabha and the state legislative assemblies again to the original पांच साल। सीधी सी बात है, जो छह साल कर दिया था उसको वापस से पांच साल कर दिया, जो बहुत जरूरी था। इसके अलावा provided the president can send back the advice of the cabinet for reconsideration. जैसे कि उस अमेंडमेंट में क्या कह दिया गया था बयालीसवें संशोधन के अंदर कि प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात माननी ही पड़ेगी, वो सवाल भी नहीं कर सकते हैं, वो कुछ पूछ भी नहीं सकते, रिकंसिडरेशन के लिए भी नहीं बोल सकते। और इस अमेंडमेंट के द्वारा वापस से उस चीज को सही किया गया और यह कह दिया गया कि प्रेसिडेंट जो है कैबिनेट की एडवाइस को रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकते हैं। मतलब अगर कोई एडवाइस कैबिनेट ने दी है तो प्रेसिडेंट वापस से उसे भेज सकते हैं कि आप जो एडवाइस दे रहे हैं वो ठीक नहीं है, आप इसको एक बार फिर से इस बारे में सोचिए, रिकंसिडर कीजिए। तो प्रेसिडेंट के पावर को वापस से इन्वोक करने की कोशिश यहां पर की गई थी। के बाद change the phrase internal disturbance with arm rebellion as the ground to proclaim a national emergency. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेशनल इमरजेंसी को प्रोक्लेम करने के तीन ग्राउंड्स होते हैं, उनमें से एक ग्राउंड जो था वो काफी विवादास्पद था, जिसका उपयोग सरकार ने नेगेटिवली किया था, वो था <coughs> वो था इंटरनल डिस्टर्बेंस। तो इस ग्राउंड को चेंज किया गया और इंटरनल डिस्टर्बेंस की जगह जिस शब्द का यूज किया गया, जो ग्राउंड लेकर आया गया, वो ग्राउंड था आर्म रिबेलियन। आर्म रिबेलियन का मतलब बेसिकली ये होता है कि देश के ही अंदर देश के कुछ लोग हथियार लेकर देश के खिलाफ खड़े हो जाए। इस बेसिस के ऊपर आप नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकते हैं। बट पहले क्या होता था, पहले जो ग्राउंड था वो था इंटरनल डिस्टर्बेंस। अब इंटरनल डिस्टर्बेंस किस चीज से हो सकता है, इसको डिफाइन नहीं किया जा सकता। मतलब अगर लोग सरकार के अगेंस्ट बात कर रहे हैं या आंदोलन कर रहे हैं तो क्या इससे भी इंटरनल डिस्टर्बेंस मान लिया जाएगा? हाँ, मान लिया जाता था और सरकार इमरजेंसी लगा देती थी। दैट्स वाई यहां पर यह चीज की गई कि इंटरनल डिस्टर्बेंस की जगह आर्म रिबेलियन को लाया गया। क्लियर है पॉइंट? बिल्कुल।
इसके बाद remove the right to property from the list of the fundamental rights and provided it only as a legal right. Right to property हम सभी जानते हैं आर्टिकल 31 के अंदर जो आता है, आर्टिकल 31 के अंदर जो राइट टू प्रॉपर्टी है उसे हटा दिया गया और इसे क्या बना दिया गया, इसे एक लीगल राइट बना दिया गया, जो कि किस आर्टिकल के अंदर आ गया, आर्टिकल 300 ए और पार्ट 12। आगे बात की जाए, provided the fundamental rights under article 2021 can not be suspended during the national emergency. ये काफी बड़ी चीज थी कि आर्टिकल 20 और 21 ये दो आर्टिकल्स ऐसे होंगे जो कि नेशनल इमरजेंसी के टाइम पर भी सस्पेंड नहीं किए जा सकते हैं। ये दो ही आर्टिकल ऐसे हैं जिनको नेशनल इमरजेंसी के टाइम पर भी सस्पेंड नहीं कर सकते हैं। और नेशनल इमरजेंसी के टाइम पर भी अगर आपके इन राइट्स का वायलेशन हो रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, रिट पिटीशन इशू की जाएगी। क्लियर है? काफी इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं बावनवां संवैधानिक संशोधन, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1985। ये काफी विवादों के अंदर भी रहा और चर्चा में भी रहा उस समय पर। बेसिकली यहां पर बात की गई है दल बदल कानून की, एंटी डिफेक्शन लॉ की बात की गई है। इसके द्वारा एक नया शेड्यूल ऐड किया गया, टेंथ शेड्यूल को ऐड किया गया था और एंटी डिफेक्शन इश्यूज को लेकर कानून भी बनाए गए थे। देखिए इसको लेकर हमने काफी डिटेल में पढ़ा भी है, जब मैं आपको शेड्यूल्स पढ़ा रहा था भारतीय संविधान के, तब हमने एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर काफी डिटेल में पढ़ा है। आगे बात कीजिए, आगे आता है आपका फिफ्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1987, छप्पनवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी का। It confers statehood of Goa and forms a new UT of Daman and Diu. Goa thus become the 25th state of the Indian Republic. Goa को राज्य का दर्जा दिया गया, पहली बात तो इसमें ये थी। 25वां राज्य बना गोवा भारत का, मतलब गोवा पहले यूटी था, यूटी से हटा के इसको किसका दर्जा दे दिया गया था, उसे राज्य का दर्जा दे दिया गया। साथ ही साथ एक नई यूटी बनाई गई दमन एंड दीव। तो दमन एंड दीव को यूनियन टेरिटरी का दर्जा भी दिया गया था, कौन से अमेंडमेंट के द्वारा, छप्पनवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा, याद रखिएगा। इसके बाद काफी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट बहुत बार पूछा गया है, वो है इकसठवां संवैधानिक संशोधन, सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट। इसके द्वारा क्या किया गया था, ये बहुत बार पूछा है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है कि वोट देने की जो लीगल आयु थी पहले वो थी 21 साल, उसे 21 साल से कम करके 18 साल कर दिया गया। न जाने कितनी एग्जामिनेशंस के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है और हर बार ये क्वेश्चन आपको मार्क्स दिलाकर आएगा, बिकॉज काफी आसान है। संवैधानिक संशोधन याद रखिएगा, सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1989। इसके बाद हम बात करते हैं सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1991 के बारे में। यह भी काफी इंपॉर्टेंट है बिकॉज दिल्ली की बात करता है। इसके द्वारा क्या दिया किया गया था, it provide the special status to Delhi as the national capital territory of Delhi. याद रखिएगा दिल्ली को स्पेशल स्टेटस दिया गया था, कौन से अमेंडमेंट के द्वारा, सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1991 के द्वारा। अब मेरा प्रश्न आप सभी से यह है कि दिल्ली को राजधानी का दर्जा किस साल दिया गया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिल्ली को राजधानी का दर्जा किस साल दिया गया था? इसी अमेंडमेंट के द्वारा एक और चीज की गई थी कि provided legislative assembly and council of ministers for Delhi की। दिल्ली जो है वो यूटी होते हुए भी उसकी खुद की एक विधानसभा होगी और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी होंगे, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीजें हम सभी जानते हैं। दिल्ली एंड पौंडीचेरी ये दो ऐसी यूटीज है जिनकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी है और जिनके यहाँ पर विधानसभा भी है, मतलब स्टेट असेंबली भी है इनकी। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करें तो एक काफी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, वो है सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो कि आया था 1992 में। देखिए बहुत बार इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं और स्पेसिफिकली अगर मैं सीडीएस एग्जामिनेशन की बात करूं तो सीडीएस का ही एक क्वेश्चन है कि नेपाली लैंग्वेज को, नेपाली भाषा को कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा आठवें शेड्यूल में जगह दी गई थी। एट शेड्यूल किसकी बात करता है? एट शेड्यूल उन लैंग्वेजेस की बात करता है जिसे भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है। तो आठवें शेड्यूल के अंदर शुरुआती दौर पर चौदह लैंग्वेजेस थी, बाद में धीरे धीरे इसमें कई लैंग्वेजेस ऐड होती गई और आज के टाइम पर इसमें टोटल 22 लैंग्वेजेस है। तो क्वेश्चन ये था कि नेपाली लैंग्वेज को कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा आठवें शेड्यूल में जोड़ा गया? इसका आंसर सिंपल था, सेवेंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट। इस अमेंडमेंट के द्वारा तीन लैंग्वेजेस को भारत के संविधान के अंदर जोड़ा गया था एट शेड्यूल में। वो लैंग्वेजेस थी कोंकणी, मणिपुरी एंड नेपाली। याद रखिएगा इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके बाद दो बड़े कॉमन से संवैधानिक संशोधन है जिनका जिक्र कई एग्जाम्स में किया गया, कई बार आपने इनके बारे में सुना भी होगा। ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, दोनों ही संशोधन के लिए जो ईयर है वो एक ही है, 1992। इसमें कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं 1993 को लेकर, बट याद रखिएगा 1992 सही ईयर है। ओके, दोनों ही संशोधन की बात करें, सबसे पहले अगर बात की जाए तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की, तो पंचायती राज को एक संवैधानिक दर्जा दिया गया था। हालांकि पंचायती राज की बात जो है वो डीपीएसपी के अंदर भी की गई थी, directive principle of state policies के अंदर भी की गई थी, बट डीपीएसपी जो होते हैं they are not enforceable by court of law, मतलब कानून के द्वारा इन्हें इन्फोर्स नहीं किया जा सकता, स्टेट्स के ऊपर ये माने या ना माने। दैट्स वाई इसे संवैधानिक दर्जा देने की बहुत ज्यादा जरूरत थी। इसीलिए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जो पंचायती राज था उसे संवैधानिक दर्जा दिया गया। और बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर, याद रखिएगा ये कमेटी भी कई बार पूछी जाती है, हालांकि कमिटीज में करवाऊंगा आपको आगे लेक्चर्स के अंदर कमिटीज भी करवाऊंगा, इंपॉर्टेंट जो केसेस हुए उनके बारे में भी बात करेंगे। पर अभी याद रखिएगा बलवंत राय मेहता कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम जो है आज हमारा सेटअप है वो बलवंत राय मेहता कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर ही सेटअप है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा एक नया पार्ट जोड़ा गया, पार्ट नौ, और एक नया शेड्यूल भी जोड़ा गया था, ग्यारहवां शेड्यूल। उसी तरीके से जो हमारा सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था जिसका ईयर भी 1992 है, उस अमेंडमेंट के द्वारा एक नया पार्ट जोड़ा गया। पार्ट कौन सा था? पार्ट था पार्ट नाइन ए, और एक नया शेड्यूल जोड़ा गया, शेड्यूल था शेड्यूल ट्वेल्व। और जो अर्बन लोकल बॉडीज है, बेसिकली म्युनिसिपालिटीज की बात की जा रही है, उनको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो याद रखिएगा सेवेंटी थर्ड बात करता है पंचायती राज के बारे में और सेवेंटी फोर्थ बात करेगा urban local bodies, basically municipalities की बात की जा रही है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो बयासीवां संवैधानिक संशोधन 2000 का काफी इंपॉर्टेंट है और इसको समझना बहुत डिफिकल्ट नहीं है, काफी आसानी से आप इसको समझ सकते हैं और प्रैक्टिकल भी आप इसको समझिएगा। ये क्या कह रहा है ध्यान से सुनिएगा। ये कहता है कि provided for making of any provision in favour of the SCs and STs for relaxation in qualifying marks in any examination और lowering the standards, standards of evaluation for reservation in matters of the promotion to the public services of the center and the state. देखिए दो चीजें यहां पर दी गई है। पहली बात कि जो एस टी एस सीज हैं उनको प्रमोशन के अंदर भी जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको कम किया जा सकता है। दूसरी चीज, जो एग्जामिनेशंस होती है, क्वालिफाइंग मार्क्स जितनी भी एग्जामिनेशंस के होते हैं उन क्वालिफाइंग मार्क्स के अंदर भी S T S C classes का जो मार्क्स होगा वो कम किया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल की बात की जाए कि कोई क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, कोई गवर्नमेंट एग्जामिनेशन है जहां पर जनरल कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स हायर होंगे और एस टी एस सी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो कम होंगे। ये किया जा सकता है। क्यों किया जा सकता है? एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था, इक्वालिटी और इक्विटी। इक्विटी लाने के लिए इस चीज को किया जाता है। रिजर्वेशन का जो मेन मोटिव है वो समाज में इक्विटी लेकर आना है कि समाज के अंदर कोई ऐसा वर्ग है जो शुरुआती तौर से काफी पिछड़ा हुआ था, उस वर्ग को समाज की मुख्य धारा से जुड़ना बहुत जरूरी होता है। इसीलिए भारत सरकार ने समय समय पर इस तरह के अमेंडमेंट्स किए। जैसा कि हमने देखा था कि पहले संवैधानिक संशोधन के अंदर भी हमारा जो आर्टिकल 15 था उसमें एक सब क्लॉज 4 जोड़ा गया था और उसके द्वारा रिजर्वेशन की बात की गई थी। तो बहुत सारी चीजें इसके अंदर की गई थी। इसके बाद हम बात करते हैं एटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2001 की। देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है कि जो सीट्स का रीएडजस्टमेंट है लोकसभा के अंदर, लोकसभा के अंदर सीट्स को फिक्स कर दिया गया। अब सीट्स का जो रीएडजस्टमेंट है उस पर बैन लगा दिया गया है। कब तक? आने वाले 25 साल तक, मतलब 2026 तक जितनी सीट्स है उतनी ही रहने वाली है, इससे ज्यादा नहीं बढ़ सकती। याद रखिएगा मैक्सिमम कितनी है? 552 है, बट अभी जितनी सीट्स है वो उतनी ही रहेगी। कब तक रहेगी? 2026 तक रहेगी। मेरा सवाल पहले भी यही था, अभी भी यही है कि कितनी सीट्स हैं आज के टाइम पर लोकसभा में, कितनी सीट्स हैं बताइएगा। बहुत बार एग्जामिनेशंस के अंदर पूछा गया। चलिए आगे बात करते हैं। इसके बाद आता है 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2002। और एग्जामिनेशन के अंदर इस अमेंडमेंट से हर बार क्वेश्चन पूछा गया, बिकॉज इस अमेंडमेंट के द्वारा एक नई चीज की गई थी और ये अमेंडमेंट सीधे सीधे बात करता है राइट टू एजुकेशन की। इस अमेंडमेंट के द्वारा राइट टू एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बना दिया गया। कौन सा आर्टिकल जोड़ा गया था? आर्टिकल 21 ए। याद रखिएगा आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया, राइट टू एजुकेशन की हम बात कर रहे हैं, पार्ट 3 के अंदर जोड़ा गया था और जिसके द्वारा 6 से 14 साल के बच्चों को free and elementary education provide करना राज्य सरकारों की और केंद्र सरकारों की ड्यूटी बन गई थी और बच्चे का अधिकार बना दिया गया था। ओके, काफी इंपॉर्टेंट है। और एक नई फंडामेंटल ड्यूटी भी जोड़ दी थी। जो 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी है वो क्या है? और 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी ये है कि 6 से 14 साल तक के जितने भी बच्चे हैं उनको compulsory and elementary education provide करना पड़ेगी। और ये जिम्मेदारी किसकी होगी? जिम्मेदारी होगी पेरेंट्स और गार्जियंस की। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इसके बारे में बात की गई है। इसके बाद आता है हमारा एटी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2003 का। हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल आपको समझना जरूरी है।
ये बात करता है provided service tax under article 268 A which was levied by union and collected and appropriated by the union as well as the states. Basically यहां पर सर्विस टैक्स की बात की गई थी, तो बहुत ज्यादा इसको डिटेल में मत पढ़िएगा, ये एग्जामिनेशंस के अंदर अभी तक तो पूछा नहीं गया, बट स्टिल एक बार आप देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं, अब काफी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आने वाला है, वो है नाइंटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2003, जिसके द्वारा बहुत सारी चीजों को जोड़ा गया था। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें यह की गई थी कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं उनका टोटल नंबर, ध्यान से सुनिएगा कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं इसमें तीन मिनिस्टर्स आते हैं और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड कौन होते हैं? हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। कैबिनेट मिनिस्टर्स भी इसके अंदर आते हैं, स्टेट मिनिस्टर्स भी इसके अंदर आते हैं। तो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का टोटल नंबर है, जितने भी लोग इसके अंदर है, वो 15% से ज्यादा नहीं हो सकता है लोकसभा के। मतलब इस तरीके से है, अगर एग्जांपल की बात की जाए कि लोकसभा के अंदर अगर 100 लोग हैं तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर 15 से ज्यादा लोग नहीं हो सकते। सीधी सी बात यहां पर कर दी गई थी, जो कि काफी इंपॉर्टेंट भी है और बहुत जरूरी भी है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ पीपल है, जितने भी लोग हैं, जितने भी मिनिस्टर्स हैं, उनका जो नंबर है वो लोकसभा की टोटल सीट्स का 15% से ज्यादा नहीं हो सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके अलावा इसमें दो चीजें और थी, ये चीज थी, एक तो ये पॉइंट तो हमने पढ़ लिया है, जिस तरीके से लोकसभा के अंदर 15% से ज्यादा नहीं हो सकता, उसी तरीके से जो स्टेट असेंबलीज होती हैं, विधानसभा के अंदर भी जो council of minister of states होती है, राज्यों के अंदर जो council of ministers of state होती है, उनका भी टोटल नंबर 15% से ज्यादा नहीं हो सकता है। किसका? स्टेट असेंबलीज का। सेम बात है, यहां पर लोकसभा आ रही थी, वहां पर आ जाएगी स्टेट असेंबली, सिंपल सी बात है। अब तीसरा जो पॉइंट था वो काफी इंपॉर्टेंट था कि कोई भी जो मेंबर है, A member of either house of the state legislature belong to any political party who is disqualified on the grounds of the defection shall also be disqualified to be appointed as a minister. अगर किसी भी व्यक्ति को दल बदल कानून के तहत डिफेक्शन ग्राउंड्स के ऊपर डिस्क्वालीफाई किया है, तो वो व्यक्ति एज अ मिनिस्टर भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। बहुत बड़ी बात है और होना भी चाहिए। दल बदल जो है वो बहुत गलत चीज है, शुरुआत से इस चीज का विरोध किया जा रहा है। शुरुआती तौर पर कई पॉलिटिकल पार्टीज के कई लीडर्स ने इसका मिसयूज भी किया। हमने देखा था आया राम गया राम, वो कहावत ही बन गई थी, क्योंकि एक दिन में इतनी पॉलिटिकल पार्टीज चेंज करी थी। तो ये चीज करना बहुत ज्यादा जरूरी थी। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट आता है बयानवां संवैधानिक संशोधन 2003 का। अगेन ये बात करता है एट शेड्यूल की, आठवें शेड्यूल की। आठवें शेड्यूल में फिर से इसके द्वारा कुछ लैंग्वेजेस को जोड़ा गया था। याद रखिएगा, लैंग्वेजेस वाले अमेंडमेंट हर बार पूछे जाते हैं, इनको मैं हमेशा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। क्यों देता हूं? बिकॉज पूछे जाते हैं हर एग्जामिनेशन में। आप देख लीजिए, आप असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जामिनेशन दे रहे हैं, यूपीएससी वन सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में भी यहां से क्वेश्चन पूछे गए। इसके अलावा आप सीडीएस की बात करें, एनडीए की बात करें, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दैट्स वाई इनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अभी किसकी बात कर रहा है? सीधी सी बात है, ninety seven, ninety second constitution amendment act बात करता है, इसके द्वारा बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली, चार लैंग्वेजेस को आठवें शेड्यूल में जोड़ा गया था। याद रखिए, ये जब पढ़ते हैं आप अमेंडमेंट, लैंग्वेजेस याद रखिएगा कौन कौन सी लैंग्वेजेस को जोड़ा गया है, नंबर याद रखिएगा, क्योंकि कई बार पूछा जाता है कि इस अमेंडमेंट के द्वारा कितनी लैंग्वेजेस को जोड़ा गया, एक, दो, तीन, चार, तो याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 का, तिरानवा संवैधानिक संशोधन जो कि 2005 में किया गया। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। इसमें क्या किया गया था? Empower the state to make special provisions for the socially and educationally backward classes or the scheduled caste or the scheduled tribes in education institutions including private educational institutions except the minority educational institutions। देखिए यहां पर बात की गई है रिजर्वेशन की ही, कि प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी हम देखते हैं कि आईआईटी के साथ साथ आईआईएम के साथ साथ जो प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होते हैं वहां पर भी एसटी एससी को रिजर्वेशन दिया जाता है। और अभी तो हम देख रहे हैं कि hundred and third constitution amendment act के द्वारा इकोनॉमिकल वीकर सेक्शंस, हमारे समाज के जो जनरल कैटेगरी में जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है उनको भी 10% आरक्षण दिया गया। इसकी बात शुरुआत में ही नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के अंदर कर दी गई थी, तो काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, ये पूछा जा सकता है बिकॉज ये भी हाईलाइट में रहा है। देखिए करंट के अंदर जो चीजें हाईलाइट में होती है ना, जैसे 10% का जो रिजर्वेशन दिया गया है, इस रिजर्वेशन को लेकर अभी सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि जजमेंट दिया कि ये बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन नहीं कर रहा है। ओके, तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। थोड़ा सा स्मार्टली हमको प्ले करना पड़ता है। जब भी इस तरह की एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो पुराने पैटर्न्स को तो आपको देखना है कि पुराना क्या पैटर्न चल रहा है एग्जाम का, साथ ही साथ ये भी देखना है कि करंट से क्या क्या चीजें जोड़कर पूछी जा सकती है, बिकॉज यूपीएससी का शुरुआत से नेचर रहा है। नेचर क्या होता है कि वो करंट से हर चीज को जोड़ता है। इवन polity के अंदर भी अगर कोई करंट में चीज चल रही है, जैसे अभी अभी हमारे देश में वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट के इलेक्शन हुए, मोस्टली चांसेस बनते हैं, देखिएगा वो प्रेसिडेंट से या वाइस प्रेसिडेंट से कोई ना कोई क्वेश्चन पूछ लेगा। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगर आपको ये चीज समझ में आ गई ना तो आप किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक कर जाओगे। ओके, आगे बात करते हैं, इसके बाद आता है 96 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2011 का, substituted Odia for Oriya, consequently the Oriya language in the eighth schedule shall be pronounced as Odia. Oriya language को प्रोनाउंसिएशन को चेंज किया गया, उड़िया को चेंज करके कर दिया गया था उड़िया। दैट मीन सीधी सी बात है, कोई बहुत मेजर चेंज नहीं आया था, लैंग्वेजेस को जो प्रोनाउंस करने का तरीका था उस प्रोनाउंसिएशन को चेंज किया गया। इसके बाद आता है 97 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2011 का, gave the constitutional status and protection to cooperative societies. Cooperative societies इनकी बात भी की गई है, किसमें? डीपीएसपी में की गई है। मुझे बताइए डीपीएसपी का कौन सा आर्टिकल कोऑपरेटिव सोसाइटीज की बात करता है? डीपीएसपी के अंदर जब कोऑपरेटिव सोसाइटीज की बात की गई थी तो again they are not enforceable by court of law. अब इसको भी संवैधानिक दर्जा देना जरूरी था। Basically ninety third, ninety seven constitution amendment act 2011 के द्वारा कोऑपरेटिव सोसाइटीज को भी संवैधानिक दर्जा दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया एग्जामिनेशन के अंदर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को हम देखते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा 99th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2014 का। अब ये जो अमेंडमेंट था, ओके, ये अमेंडमेंट काफी कंट्रोवर्सी के अंदर भी रहा और ये कहा गया था कि जो पार्लियामेंट का एक्सेसिव पावर है, जो जुडिशियरी के ऊपर एक कह सकते हैं कि कंट्रोल करना जो चाह रही थी पार्लियामेंट, उसको हटा दिया गया था। देखिए सीधी सी बात है कि पार्लियामेंट और जुडिशरी दोनों के बीच में हम कई बार देखते हैं कि टकराव होता रहता है। जुडिशरी का क्या काम है? जुडिशरी का काम है ये देखना कि देश संविधान के हिसाब से चल रहा है या नहीं चल रहा है। कई बार ऐसा होता है कि पार्लियामेंट कई बार कुछ ऐसे कानून बना देती है जो कि संविधान का उल्लंघन कर रहे होते हैं, बट इसके लिए भी एक प्रोसेस दे के रखा है। वो प्रोसेस क्या है? जुडिशियल रिव्यू का। अब यहां पर क्या किया गया था, replace the collegium system of appointing जजेस to the Supreme Court and High Courts with a new body called the National Judicial Appointment Commission NJAC। ये कुछ चीज कुछ ऐसी थी कि आज हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर जो जजेस का अपॉइंटमेंट किया जाता है वो सरकार नहीं करती है, वो कॉलेजियम सिस्टम के थ्रू होता है। कॉलेजियम सिस्टम जिसमें एक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और चार अदर जजेस होते हैं जो कि सीनियर मोस्ट होते हैं, चार लोग, और वो मिलकर ये तय करते हैं कि देश का अगला कह सकते हैं कि कौन से हाई कोर्ट में किस जज को अपॉइंट किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में किस जज को लिया जाएगा। अब इस अमेंडमेंट के द्वारा यह किया गया कि कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करके एक नई बॉडी बनाई गई। उस बॉडी का नाम था नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। अब इस कमीशन को बनाया गया, इस कमीशन के अंदर बहुत सारे लोग थे। इवन अगर बात करेंगे तो इस कमीशन के अंदर पॉलिटिकल पार्टी से भी कुछ लोगों को चुना गया था जिनके पास ये अधिकार था कि जो देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में अगला जज अपॉइंट कौन होगा। अब ये भले ही कर दिया गया, बट स्टिल 2015 के अंदर याद रखिएगा सुप्रीम कोर्ट ने ये जो एनजेएसी था इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। याद रखिएगा इस पूरे अमेंडमेंट को, ये जो अमेंडमेंट के द्वारा कॉलेजियम सिस्टम की जगह एक नया कमीशन अपॉइंट किया गया, इस पूरे कमीशन को असंवैधानिक डिक्लेयर कर दिया था। ऑब्वियसली चीज है कि जुडिशरी के अंदर पार्लियामेंट इंटरफेयर नहीं कर सकता, ये नहीं बता सकता है जुडिशरी के अंदर कि अगला सुप्रीम कोर्ट का जज कौन बनने वाला है। अगर ये डिसाइड पार्लियामेंट करने लग गया तो फिर तो थोड़ी गड़बड़ हो जाएगी। यहां पर एक प्रेशर फील कर सकते हैं जज, या हो सकता है कि यहां पर प्रिविलेज दिया जाए। दैट्स वाई इस चीज को हटाना जरूरी भी था और इसे हटा भी दिया गया था। ओके, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं, आगे आता है हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2015 का सौवां संवैधानिक संशोधन जो कि 2015 के अंदर आया था। काफी इंपॉर्टेंट है। बांग्लादेश और भारत के बीच में लैंड डिस्प्यूट काफी लंबे समय से चल रहा था। जब से बांग्लादेश आजाद हुआ था तब से लेके भारत और बांग्लादेश के बीच में लंबे समय तक लैंड बाउंड्री को लेकर एग्रीमेंट्स की भी बात की गई। जैसे यहां पर देख रहे हैं कि लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट 1974 के अंदर भी किया गया था। बहुत सारा एरिया ऐसा था भारत का जो बांग्लादेश में आता था, बांग्लादेश का बहुत सारा एरिया ऐसा था जो कि भारत के अंदर आता था। इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना जरूरी था और इस संवैधानिक संशोधन के द्वारा सौवें संवैधानिक संशोधन जो कि 2015 के अंदर हुआ था, इसके द्वारा इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की कोशिश पूरी तरीके से की गई। इसके बाद आता है बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट संवैधानिक संशोधन जो बहुत बार पूछा गया है। ये सीधा सीधा रिलेट करता है जीएसटी से, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। बहुत बार पूछा गया है कि जीएसटी कौन से संवैधानिक संशोधन से लागू किया गया है। इसका आंसर है hundred and first constitution amendment act 2017, एक सौ एकवां संवैधानिक संशोधन जो कि 2017 में आया और वन कंट्री वन टैक्स का जो मोटिव था कि एक देश में एक ही टैक्स होना था, उसे लागू कर दिया गया और जीएसटी को यहां पर लागू किया गया। कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा? याद रखिएगा hundred and first constitution amendment act 2017 के द्वारा। उसके बाद आ रहा है एक सौ दोवां संवैधानिक संशोधन 2018 के अंदर आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बैकवर्ड क्लासेस के लिए कमीशन था, बैकवर्ड क्लासेस की बात कर रहे हैं यहां पर हम, अदर बैकवर्ड क्लासेस की बात कर रहे हैं, ओबीसी की बात कर रहे हैं, उस कमीशन को संवैधानिक दर्जा दिया गया। ओके, इसके पहले उस कमीशन के बाद संवैधानिक दर्जा नहीं था, but hundred and second constitution amendment act 2018 के द्वारा जो national commission for backward classes था उसे संवैधानिक दर्जा दिया गया और यह कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक बॉडी के रूप में आज हमारे देश के अंदर है। इसके बाद दो Important Amendments है। पहला है आपका hundred and third constitution amendment act, कई बार इसका जिक्र किया गया है, कई एग्जाम्स में पूछा गया है। दस प्रतिशत आरक्षण की बात की गई है इसमें इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए। जनरल कैटेगरी के अंदर जो लोग इकोनॉमिकली वीक हैं उनको दस प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा, गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर भी, इंस्टीट्यूशंस के अंदर भी। और कई बार आपने देखा होगा कि इसको लेकर कई बार विवाद भी खड़ा हुआ है। अभी कुछ दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस भी चल रहा था जिसका डिसीजन भी आ गया। यह कहा जा रहा था कि जो दस प्रतिशत का आरक्षण है कि राइट टू इक्वालिटी का वायलेशन कर रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आरक्षण दिया जा रहा है इकोनॉमिकल बेसिस के ऊपर तो उसमें सिर्फ जनरल कैटेगरी को क्यों रखा जा रहा है, सारी कैटेगरीज को भी फिर इकोनॉमिकल बेसिस पे ही दे दिया जाना चाहिए। हालांकि इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसका जवाब भी दिया कि इट्स नॉट अनकॉन्स्टिट्यूशनल, क्योंकि समाज के अंदर अगर कोई व्यक्ति जिसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है उसे समाज की मुख्य धारा से जोड़ना है तो ऑब्वियसली कुछ प्रिविलेज देना जरूरी है, और फिर इस चीज को कॉन्स्टिट्यूशनल ठहरा दिया गया। याद रखिएगा hundred and third constitution amendment act 2019 का बात करता है किसके बारे में? इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के बारे में बात करता है। इसके बाद आता है hundred and fourth constitution amendment act 2020 का। इसमें क्या किया गया है कि जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का रिजर्वेशन था, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के दो लोगों को हमारे प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते थे लोकसभा के अंदर और एक पर्सन को नॉमिनेट करते हैं गवर्नर। दोनों के आर्टिकल्स बताइए बिकॉज मैं आपको बता चुका हूं। तो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन है उसे एंड कर दिया गया। इस अमेंडमेंट के द्वारा ही एस टी एस सी का जो रिजर्वेशन है लोकसभा के अंदर, एस टी और एस सी का जो रिजर्वेशन है उसे तो बढ़ा दिया गया 10 साल के लिए, okay, but Anglo Indian community के रिजर्वेशन को नहीं बढ़ाया गया, दैट मीन्स खत्म ही कर दिया गया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर ये चीज पूछी भी गई है। ओके, आई होप आपको ये चीज समझ में आ रही होगी। एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बच्चे मुझसे पूछते हैं कि क्या राज्यसभा के अंदर भी रिजर्वेशन होता है? राज्यसभा में रिजर्वेशन नहीं है। ओके, राज्यसभा के अंदर कोई रिजर्वेशन नहीं है, रिजर्वेशन का जो प्रावधान है वो लोकसभा के अंदर है। तो ये पॉइंट है, याद रखिएगा, बहुत बार वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर पूछा गया है यहाँ पर। ओके, आगे बढ़ते हैं। लास्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो कि लास्ट में मैंने इसलिए रखा है क्योंकि बहुत सारी एग्जामिनेशंस के अंदर इसके बारे में पूछा गया है। और सीडीएस की बात करूं, एनडीए की बात करूं, तो लगभग हर साल छोड़ के दूसरे साल तीसरे साल ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है twenty first constitution amendment act 1967 का, याद रखिएगा। इस अमेंडमेंट के द्वारा सिंधी लैंग्वेज को आठवें शेड्यूल में जोड़ा गया था। ओके, याद रखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हो सकता है इस बार भी आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाए कि सिंधी लैंग्वेज को कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में जोड़ा गया। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं हमारा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आर्टिकल 360 जिसमें फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात की गई है, उसको लेकर लंबे समय से भारत के लिए दुनिया के दूसरे देश लगातार कुछ ना कुछ बोलते आ रहे हैं कि भारत की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और भारत के अंदर फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू हो सकती है। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं। कोविड नाइनटीन के बाद लगभग दुनिया के सारे देश इकोनॉमिकल क्राइसिस को फेस कर रहे थे, भारत भी उसमें से एक ही था। पर जो प्रिडिक्शन लगाए जा रहे थे कि भारत के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस आ रहे हैं, फाइनेंशियल इमरजेंसी लग जाएगी, लोगों के पास पैसा नहीं है, सेविंग्स नहीं हो पाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और हमने इस चीज का उलट ही जवाब दिया है। भारत की इकोनॉमिकल हालत जो है वो लगातार मजबूत होती जा रही है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो काफी इंपॉर्टेंट है वो है हमारा इमरजेंसी, जिसे हिंदी में कहा जाता है आपातकाल। इमरजेंसी का मतलब क्या होता है? इमरजेंसी का सीधा सीधा मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो कि अनएक्सपेक्टेड थी और सडनली वो अरोज हो गई है। मान लीजिए आप सड़क पर जा रहे हैं और किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, तो उसके साथ जो एक्सीडेंट हुआ है उसके बाद उसका खून बह रहा है, तो वो सिचुएशन इमरजेंसी की है। दैट मीन्स तत्काल इसमें एक्शन लेना पड़ेगा। अब ये तो पर्सनल लेवल पर इमरजेंसी की बात थी, पर जब आप नेशनल लेवल पर इमरजेंसी की बात करते हैं तो इसका सीधा सीधा मतलब ये होता है कि देश पर सडनली ऐसी विपत्ति आ गई है, देश के अंदर सडनली ऐसी सिचुएशन आ गई है जिससे देश के ऊपर खतरा उत्पन्न हो गया, लाइक वॉर हो गया है हमारा, किसी दूसरे देश ने हम पे हमला कर दिया है, या देश के अंदर ही किसी हिस्से में लोगों ने हथियार उठा लिए, तो ऐसी कंडीशंस के अंदर इमरजेंसी को लागू किया जाता है। अब देश की अगर फाइनेंशियल हालत बहुत खराब हो गई है तो इसके लिए भी हमारे देश में इमरजेंसी का प्रावधान है, उसे कहा जाता है फाइनेंशियल इमरजेंसी, जो कि आर्टिकल 360 में कहता है। हालांकि हमारे देश में आज तक फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी है। नेशनल इमरजेंसी की बात करेंगे तो 3 बार लग चुकी है, और प्रेसिडेंट रूल जिसे स्टेट इमरजेंसी भी कहा जाता है वो तो कई बार लग चुका है, 100 से ज्यादा बार तो पंजाब में लगा हुआ है। और आगे अगर बात की जाए कि किस पार्ट के अंदर आता है हमारा इमरजेंसी, कौन सा शेड्यूल इसकी बात करता है, कौन से आर्टिकल में इमरजेंसी के बारे में बात की गई है, उससे पहले ये जानना जरूरी है कि इमरजेंसी लगाई क्यों जाती है। देखिए, मैंने आपको बता दिया है, ऐसी कोई भी सिचुएशन जब देश के ऊपर एक ऐसी विपत्ति आ जाए जिसके बारे में हमें पता नहीं था, अब उससे निपटने के लिए हमें कुछ समय चाहिए, कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाना होते हैं, और सबसे बड़ी बात, सेंट्रल जो हमारा होता है वो ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है इमरजेंसी के टाइम पे। यही तो हमारा यूनिटरी फैक्टर है हमारे संविधान का कि सेंट्रल ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है, बिकॉज इमरजेंसी के टाइम पे ये माना जाता है कि अगर सेंटर के हाथ में सारे पावर्स दे दिए जाएं तो डिसीजन मेकिंग सही तरीके से होगी और बहुत जल्दी हो जाएगी। चलिए, अब अगर स्टैटिकल पॉइंट्स की बात कर ली जाए तो पार्ट 18 संविधान का जो भाग 18 है वो इमरजेंसी की बात करता है, और आर्टिकल 352 से लेकर आर्टिकल 360 तक, मतलब, मतलब आर्टिकल 352 से लेकर 360 तक इमरजेंसी की बात की गई है। इन सारे आर्टिकल्स में इमरजेंसी से रिलेटेड प्रोविजंस है। हम सारे आर्टिकल्स को देखेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट चीजें उसके बारे में जानेंगे। इमरजेंसी में एक बात याद रखिएगा, central become very powerful, central बहुत पावरफुल हो जाता है, और ये जरूरी भी है बिकॉज इमरजेंसी के टाइम पर सेंट्रल के जो डिसीजंस हैं वो बड़े प्रिसाइज होते हैं। ऐसा नहीं कि स्टेट के नहीं होते, बट सेंट्रल के डिसीजंस बड़े प्रिसाइज होते हैं और वो पूरे देश को ध्यान में रख के बनाए जाते हैं। ऐसा क्यों है ये आपको आगे समझ में आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब अगर हम पार्ट 18 को देखें तो पार्ट 18 के अंदर बेसिकली तीन तरह की इमरजेंसीज के बारे में बताया गया। सबसे पहली है नेशनल इमरजेंसी, जिसे राष्ट्रीय आपातकाल के नाम से जाना जाता है। इसका आर्टिकल याद रखिएगा, आर्टिकल 352। ये बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया। दूसरी आती है आपकी स्टेट इमरजेंसी, इसे कई नामों से जाना जाता है। इसे स्टेट इमरजेंसी कहा जाता है, इसे कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी भी कहा जाता है, इसे प्रेसिडेंट रूल भी कहा जाता है। यह आता है आर्टिकल 356 के अंदर, याद रखिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद आता है हमारा वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी, जो आर्टिकल 360 के अंदर आती है, जो कि एक बार भी देश में नहीं लगी है। इन तीनों के बारे में जानेंगे। याद रखिएगा नेशनल इमरजेंसी देश में अब तक 3 बार लागू हो चुकी है। ईयर्स के साथ हम बात करेंगे, कौन कौन से ईयर के अंदर लगी है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए नेशनल इमरजेंसी की, तीनों इमरजेंसीज में से जो सबसे बड़ी इमरजेंसी जो पूरे देश के ऊपर लागू हो जाती है उसे कहा जाता है नेशनल इमरजेंसी। आर्टिकल 352 नेशनल इमरजेंसी की बात करता है। अब ऐसा नहीं है कि नेशनल इमरजेंसी को किसी एक पर्टिकुलर पार्ट में लागू नहीं किया जा सकता, ऐसा किया जा सकता है। हमारे संविधान के अंदर याद रखिएगा, संविधान के अंदर एक संशोधन किया गया था। वो संशोधन ये कहता है कि नेशनल इमरजेंसी को forty second constitution amendment act 1976, ये संशोधन ये कहता है कि नेशनल इमरजेंसी को पूरे देश के अलावा देश के किसी विशेष भाग में भी लगाया जा सकता है, मतलब एक पर्टिकुलर पार्ट के अंदर भी नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की जा सकती है। तो कंफ्यूज मत होना आप लोग कि नेशनल इमरजेंसी है तो पूरे देश में ही लागू होगी, नहीं, देश के किसी पार्ट में भी इसे लागू किया जा सकता है।
सवाल यह आता है बहुत बड़ा कि इतनी बड़ी इमरजेंसी जब आप लगाते हो, नेशनल इमरजेंसी लगाते हो, तो पूरा देश लगभग रुक सा जाता है, क्योंकि सेंट्रल पूरा पावरफुल हो जाता है। स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट लेजिस्लेचर की अगर हम बात करें तो वो होल्ड पे चले जाते हैं, सेंटर पूरी की पूरी कमान देश की अपने हाथ में ले लेता है। तो उसके ग्राउंड्स क्या होते हैं, ऐसे क्या-क्या ग्राउंड्स है जिनके बेसिस पर देश में नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर किया जा सकता है? तो देखिए, संविधान के हिसाब से इसके मेजरली तीन ग्राउंड्स है। तीनों ग्राउंड्स याद रखिएगा। पहला है वॉर, युद्ध, दूसरा है एक्सटर्नल एग्रेशन, बाहरी आक्रमण अगर देश पे हो गया है, और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि इंटरनल ग्राउंड है, मतलब इंटरनल बेसिस के ऊपर देश के अंदर अगर कुछ हो रहा है, वो ग्राउंड होता है आपका आर्म्ड रिबेलियन, कि देश के अंदर देश के ही लोगों ने किसी एक हिस्से के ऊपर हथियार उठा लिए और देश के अगेंस्ट खड़े हो गए। हालांकि आर्म रिबेलियन शब्द बाद में आया। इस आर्म रिबेलियन की जगह जिस वर्ड का पहले यूज किया जाता था वो काफी कंट्रोवर्शियल था। वो वर्ड था, याद रखिएगा यहां पर कई बार दिया गया है, वो वर्ड है इंटरनल डिस्टर्बेंस। पहले इसे इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पर भी कि देश के आंतरिक हिस्से में कुछ डिस्टर्बेंस हो गया है, मतलब कई बार तो यह भी किया जा सकता था कि अगर कोई पर्टिकुलर ग्रुप सरकार के खिलाफ बात कर रहा है या सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहा है तो उसे भी इंटरनल डिस्टर्बेंस बोल के देश में इमरजेंसी लागू कर दी जाती थी। एक बार ऐसा हुआ भी था। अब याद रखिएगा कि पूरे देश में सिर्फ एक बार ही इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पर इमरजेंसी लागू की गई है। अब ग्राउंड्स की अगर बात की जाए तो ये ग्राउंड्स अलग-अलग हैं, और external aggression and arm rebellion. Arm rebellion को याद रखिएगा बाद में लेकर आया गया, कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा? चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा, फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1978 का है, उसने इंटरनल डिस्टर्बेंस की जगह पर एक नया वर्ड ऐड किया, वो था आर्म्ड रिबेलियन, जो कि करना जरूरी था, अदरवाइज इसका मिसयूज किया जा सकता था कि इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेस पर जब भी सरकार के अगेंस्ट कोई कुछ बोल रहा है तो आप इमरजेंसी लगा देंगे। ये चीज ठीक भी नहीं थी और इस चीज को हटाने के लिए इस नए वर्ड को जोड़ा गया जो था आर्म रिबेलियन। ये एक बहुत बड़ा एक्सप्रेशन होता है कि देश के अंदर किसी हिस्से में लोगों ने देश के खिलाफ ही हथियार उठा लिए, उसे कहा जाता है आर्म रिबेलियन। बट अब सवाल ये आता है कि वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के अंदर दोनों में डिफरेंस क्या है? आर्म रिबेलियन तो समझ में आ जाता है, चलिए तीनों का डिफरेंस हम समझ लेते हैं। बट उससे पहले याद रखिएगा कि वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के बेसिस पर जब भी इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है उसे कहा जाता है एक्सटर्नल इमरजेंसी, बिकॉज वॉर और इमरजेंसी दोनों ही वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन जब भी हम इसकी बात करते हैं इसका मतलब ये होता है कि देश से बाहर किसी दूसरे देश ने हम पर हमला कर दिया है या कुछ ऐसा एक्शन लिया है कि देश में इमरजेंसी की सिचुएशन बन गई है। बट जो सिचुएशंस बनी है वो देश के अंदर किसी कारण से नहीं बनी है, देश के बाहर के कारण के कारण बनी है। ओके, दैट्स वाई इसे कहा जाता है एक्सटर्नल इमरजेंसी। इसी तरीके से देश के अंदर अगर कुछ इशू हो गया है, जैसे देश के अंदर देश के लोगों ने ही कुछ हिस्से में हथियार उठा लिए हैं सरकार के खिलाफ, तो उस एग्रेशन को या उस इमरजेंसी को कहा जाता है इंटरनल इमरजेंसी। याद रखिएगा सिर्फ और सिर्फ एक बार 1975 में इंटरनल बेसिस के ऊपर, इंटरनल डिस्टर्बेंस के आधार पर नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। इंटरनल इमरजेंसी जो है या इंटरनल एग्रेशन की अगर हम बात करें वो एक ही बार डिक्लेयर की गई है। उसके अलावा जो दो बार इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी वो एक्सटर्नल रीजंस की वजह से की गई थी। आइए अब तीनों को हम समझ लेते हैं कि वॉर और बात की जाए एक्सटर्नल एग्रेशन के अंदर डिफरेंस क्या है। देखिए 1971 वॉर का पिक्चर है, जब बांग्लादेश का पार्टीशन हुआ था, बांग्लादेश स्वतंत्र हो गया था, उस समय पर पाकिस्तानी आर्मी ने सरेंडर कर दिया था हमारे सामने। ऑब्वियसली बात है कि हमारे देश के सामने कोई भी आर्मी टिक नहीं सकती है। अब यहां पर युद्ध का क्या मतलब होता है, वॉर का मतलब क्या होता है? बिकॉज ये कंडीशन थी वॉर की। वॉर का मतलब होता है कि दोनों देशों के जो हेड हैं, जो प्रधान हैं, जो कि दोनों ही देशों में प्रेसिडेंट होते हैं, उन्होंने वॉर डिक्लेयर कर दिया है कि हाँ ऑफिशियली हम डिक्लेयर कर रहे हैं कि हम एक दूसरे के साथ युद्ध में हैं। तो इस सिचुएशन को कहा जाता है वॉर। दूसरा होता है आपका एक्सटर्नल एग्रेशन। जैसे कि यहां पर हम देखें कि सडनली किसी दूसरे देश ने हमारे ऊपर हमला कर दिया, हमें पता नहीं था, वॉर डिक्लेयर नहीं किया ऑफिशियली, सडनली किसी दूसरे देश ने हमारे ऊपर हमला कर दिया है, उस कंडीशन को कहा जाता है एक्सटर्नल एग्रेशन। याद रखिएगा दोनों में डिफरेंस है। तीसरा आर्म रिबेलियन, जिसके बारे में हम कई बार बात कर चुके हैं कि देश के अंदर ही लोगों ने देश के खिलाफ हथियार उठा लिए, देश को संविधान को मानने से मना कर दिया है, किसी अलग जगह की मांग कर रहे हैं, हथियार उठा लिए हैं, फौज के ऊपर हमला कर रहे हैं, पुलिस पे हमला कर रहे हैं, इसी चीज को कहा जाता है आर्म रिबेलियन। अब आगे बात की जाए जो काफी इंपॉर्टेंट है कि इस तरह की इमरजेंसी को डिक्लेयर कौन कर सकता है, कौन ये बताएगा कि अब देश में इमरजेंसी की सिचुएशन आ गई है। तो याद रखिए संविधान के हिसाब से इमरजेंसी का प्रोक्लेमेशन, डिक्लेरेशन करने का जो अधिकार दिया गया है वो देश के राष्ट्रपति जी को दिया गया है। पर सवाल ये उठता है कि क्या मन से वो इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं? अपने मन से जब उन्हें लगा कि हाँ अब सिचुएशन बन गई है, इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी जाए, तो क्या वो तब इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सीधा सीधा यहां पर कहा गया है कि जो प्रेसिडेंट है, ध्यान से सुनिएगा, वो सिर्फ और सिर्फ रिटर्न रिकमेंडेशन के ऊपर ही, जब तक कैबिनेट, जब तक council of ministers, basically cabinet की हम बात करें, जब तक कैबिनेट अपनी रिटर्न रिकमेंडेशन नहीं देगी, याद रखिएगा जब तक कैबिनेट रिटर्न में लिख के नहीं देगी प्रेसिडेंट को कि आप देश में इमरजेंसी डिक्लेयर कर लीजिए, प्रोक्लेम कर दीजिए इमरजेंसी का, तब तक वो मन से इमरजेंसी को डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक और पॉइंट ये है कि ये जो सिचुएशंस बनी है, वॉर है, इंटरनल एग्रेशन है, या अगर हम बात करें आर्म रिबेलियन है, ये कंडीशंस देश में बनने से पहले भी कि पता लग गया है कि वॉर होने वाला है, पता लग गया है कि एक्सटर्नल एग्रेशन होने वाला है, पता लग गया है कि आर्म रिबेलियन होने वाला है, दैट मींस वो जो सिचुएशन है वो सिचुएशन के आने से पहले ही एक प्रोटेक्टिव नेचर के अंदर हमारे देश के राष्ट्रपति जी के पास ये अधिकार होता है कि वो इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकते हैं। याद रखिएगा ये अधिकार भी है देश के राष्ट्रपति जी के पास। अब यहां पर हमने देखा कि ये जो तीन ग्राउंड्स हैं, तीनों ग्राउंड्स कौन से? एक्सटर्नल एग्रेशन की बात करी, वॉर की बात करी, आर्म रिबेलियन की बात करी। क्या प्रेसिडेंट अगर इनमें से किसी ग्राउंड के ऊपर इमरजेंसी डिक्लेयर करते हैं तो क्या इन ग्राउंड्स को कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है? हो सकता है कि उस तरह की सिचुएशंस देश में बनी ही नहीं है, किसी दूसरी कंट्री से वॉर हमारा हो ही नहीं रहा है और देश के राष्ट्रपति जी डिक्लेयर कर दे कि आज से देश में इमरजेंसी लग गई है और ग्राउंड क्या दिया है, वॉर। तो क्या ऐसा कोई ग्राउंड जिनके ऊपर इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है, क्या उन ग्राउंड्स को लेकर हम सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकते हैं? क्या जुडिशियल रिव्यू का प्रावधान है? क्या ग्राउंड्स जस्टिसेबल हैं, क्या क्वेश्चनेबल होते हैं? 38 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि अभी हमने 1975 के अंदर था, जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा था, उसके द्वारा तो क्या कर दिया गया था कि प्रेसिडेंट के जो इमरजेंसी प्रोक्लेमेशन के ग्राउंड्स हैं वो जस्टिसेबल नहीं होंगे, कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, आप नहीं ले जा सकते उसको कोर्ट के अंदर। बट इस चीज को हटा दिया गया किसके द्वारा? चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। मैंने आपको बताया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट और थर्टी एट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, इन दोनों अमेंडमेंट्स के द्वारा कई सारी चीजें संविधान में ऐड की गई थी। और फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 1978 के अंदर आया था, उसके द्वारा जो चीजें चेंज की गई थी उन्हें वापस से रिवोक कर लिया गया था। ओके, तो याद रखिएगा फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1978 ये बोलता है क्वेश्चन किया जा सकता है, किस ग्राउंड पे किया है, आप कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं उस चीज को। ये पॉइंट याद रखिएगा। अब सवाल आता है, काफी इंटरेस्टिंग सी चीज है कि इमरजेंसी को डिक्लेयर कैसे किया जाता है, कैसे डिक्लेयर करते हैं। देखिए सबसे पहली बात, हमारी जो कैबिनेट है वो रिटर्न में रिकमेंडेशन देगी देश के राष्ट्रपति जी को। जैसे रिटर्न में रिकमेंडेशन जाएगी, राष्ट्रपति जी प्रोक्लेम कर देंगे, घोषित कर देंगे कि हाँ आज से देश में नेशनल इमरजेंसी लागू हो गई है। अब ऑब्वियसली चीजें, नेशनल इमरजेंसी अगर पूरे देश में लागू हो गई है तो वो देश के किसी पर्टिकुलर पार्ट में भी लागू हो सकती है, ये बताया है मैंने। फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से व्यवस्था की गई है कि देश के किसी पर्टिकुलर हिस्से के लिए भी नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर किया जा सकता है। अब जैसे ही हमारे देश के राष्ट्रपति जी नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर देंगे, प्रोक्लेम कर देंगे, 30 दिनों के अंदर, अगर ये लोकसभा है राज्यसभा है, तो 30 दिनों के अंदर पार्लियामेंट के थ्रू इस प्रोक्लेमेशन को पास हो जाना चाहिए। मतलब दोनों हाउस इस बात पे सहमत हो जाने चाहिए कि जो प्रोक्लेमेशन है पास हो जाना चाहिए कि हाँ देश में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई है। पहले जो टाइम था 30 दिन का, वो था 60 दिन, याद रखिएगा, पहले था 60 दिन था। उसके बाद चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा याद रखिएगा इसे 30 दिन बना दिया गया है। ओके, और पहले जिस मेजॉरिटी से प्रोक्लेमेशन पास होने वाला होता था वो पहले सिंपल मेजॉरिटी थी, पर उस सिंपल मेजॉरिटी को चेंज कर दिया गया फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा, किसमें? स्पेशल मेजॉरिटी के अंदर। तो ये दो पॉइंट से याद रखिएगा, जैसे ही 30 दिनों के अंदर ये प्रोक्लेमेशन पास हो जाता है, वैसे ही पूरे देश में 6 महीने के लिए इमरजेंसी लग जाएगी। मतलब एक बार प्रोक्लेमेशन पास हो गया तो पूरे देश में 6 महीने के लिए इमरजेंसी लग जाती है। क्लियर हो गया होगा आपको ये पॉइंट। सवाल आता है कि नेशनल इमरजेंसी कितने साल तक लगी रह सकती है? एक साथ दस साल तक रह सकती है, एक साथ एक साल तक रह सकती है, पांच साल तक रह सकती है, कितने साल तक रह सकती है? तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है। नेशनल इमरजेंसी, ध्यान से सुनिएगा, नेशनल इमरजेंसी के टाइम पीरियड की कोई भी लिमिट नहीं है, कितने भी लंबे समय तक रह सकती है। हाँ, एक लिमिट होती है कि हर छह महीने के अंदर आपको इस प्रोक्लेमेशन को पास करवाना होता है, मतलब हर छह महीने के अंदर यहां पर जो है दोनों हाउसेस से ये चीज पास हो जानी चाहिए, ये प्रोक्लेमेशन पास हो जाना चाहिए कि हाँ देश में नेशनल इमरजेंसी लागू रहनी चाहिए। अब ये कुछ इसी तरीके का है कि हम हर दो महीने में मोबाइल रिचार्ज करवाते, रिचार्ज करवाते तो दो महीने की वैलिडिटी मिल जाती, वैसे हर छह महीने के अंदर दोनों हाउसेस से ये चीज पास हो जानी चाहिए। क्लियर है? और कोई भी लिमिट नहीं है। आगे हम बात करते हैं, the proclamation of emergency may be revoked by the president by another proclamation at any time. अब अगर इमरजेंसी देश से हटानी है, वो सिचुएशंस चली गई है, अब देश में वो सिचुएशन नहीं रही है कि देश के अंदर इमरजेंसी लगाए रखें, तो क्या किया जाएगा? देखिए, देश के राष्ट्रपति कभी भी एक प्रोक्लेमेशन लेकर आ सकते हैं, वापस से उद्घोषणा कर सकते हैं कि आज से देश में नेशनल इमरजेंसी नहीं है। ऐसा कोई प्रोक्लेमेशन को हमारी पार्लियामेंट का अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती है। याद रखिएगा, जब नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करी थी उस प्रोक्लेमेशन को पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत पड़ी थी, पर जब रिवोक करना है, जब हटाना है, तो ऐसे प्रोक्लेमेशन को पार्लियामेंट की जरूरत यहां पर नहीं पड़ती है। याद रखिएगा, President must revoke if the Lok Sabha passes a disapproval resolution by the simple majority. अब दूसरी कंडीशन ये भी होती है, हालांकि कंडीशन आती नहीं है, अगर प्रेसिडेंट ने रिवोक नहीं करी है और लोकसभा चाह रही है कि इस इमरजेंसी को रिवोक किया जाए, तो लोकसभा जो है, एक सिंपल सी बात अगर मैं करूं तो एक डिसअप्रूवल रेजोल्यूशन पास करवा सकती है, सिंपल मेजोरिटी से उसको पास करवा करना होगा। सिंपल मेजोरिटी मतलब total members present and voting की बात कर रहे हैं, उससे अगर एक डिसअप्रूवल रेजोल्यूशन पास हो जाएगा तो उसके बाद देश के राष्ट्रपति जी को नेशनल इमरजेंसी को रिवोक करना ही पड़ता है, हटाना ही पड़ता है। अब इसके अलावा एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Lok Sabha has the power to disapproval the operation of a national emergency at any time. ये जो पावर है लोकसभा का कि वो सिंपल मेजोरिटी के साथ किसी भी समय पर इस डिसअप्रूवल का जो रेजोल्यूशन है उसको सिंपल मेजोरिटी से पास कर सकती है। याद रखिएगा, इसके लिए सिर्फ एक कंडीशन होती है कि लोकसभा के one by tenth member, okay, one by tenth member जो है वो इस डिसअप्रूवल के लिए एग्री हो कि हाँ अब नेशनल इमरजेंसी को हटा देना चाहिए, बस ये कंडीशन होती है। इसके अलावा इसमें एक और पॉइंट है, मान लीजिए कि लोकसभा लोकसभा सेशन के अंदर नहीं है या लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, ऐसे टाइम पे याद रखिएगा कि अगर लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, लोकसभा है ही नहीं, नेशनल इमरजेंसी लगा दी गई है, अब उसके लिए कंडीशन क्या थी कि 30 दिनों के अंदर लोकसभा राज्यसभा दोनों से नेशनल इमरजेंसी का जो प्रोक्लेमेशन है उसको अप्रूव हो जाना चाहिए था। बट अगर लोकसभा डिसॉल्व है तो उसके लिए कंडीशन होती है कि 30 दिन के अंदर उसे राज्यसभा से तो पास हो जाना चाहिए प्रोक्लेमेशन को, और जब भी लोकसभा नई आएगी, नई लोकसभा की पहली मीटिंग होगी, उस पहली मीटिंग से 30 दिनों के अंदर राज्यसभा से भी उसे पास हो जाना चाहिए। पॉइंट याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है। ये सिर्फ कंडीशन तब बनती है जब लोकसभा डिसॉल्व हो गई और देश में नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है। आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। Next, the president of India can issue directions to the state. अब क्या किया जा सकता है नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे? देखिए, नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो भंग नहीं हो जाते, डिसॉल्व नहीं हो जाते, उनको होल्ड पे रख दिया जाता है। सेंट्रल ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है। मतलब ये है कि जो राज्य सरकारें होती हैं वो सेंट्रल के डायरेक्शन पे काम करने लगती है। तो सीधी सी बात है कि एग्जीक्यूटिव एक्शंस क्या लेने हैं इसके ऊपर डायरेक्शंस दिए जा सकते हैं। अब डायरेक्शंस क्या है, सेंट्रल किसके थ्रू देता है? सेंट्रल देता है प्रेसिडेंट के थ्रू। ये पॉइंट याद रखिएगा। दूसरा, स्टेट गवर्नमेंट्स डिसमिस नहीं होती है। मैं आपको बता चुका हूं कि स्टेट गवर्नमेंट डिसमिस नहीं हो जाती है कि स्टेट गवर्नमेंट डिसमिस ही हो गई है, हटा ही दी गई है, ऐसा नहीं होता है। वो सिर्फ होल्ड पे चली जाती है, या सीधी सी बात की जाए कि वो सेंट्रल के कहने पे काम करना शुरू कर देती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। लेजिस्लेचर पे क्या इफेक्ट पड़ता है? लेजिस्लेचर पे सबसे पहला इफेक्ट ये पड़ता है कि नेशनल इमरजेंसी के टाइम पर जो लोकसभा का टेन्योर है, लोकसभा का जो कार्यकाल है, उसे एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। ऑब्वियसली चीज है, एक बार में एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, पार्लियामेंट द्वारा कानून बनाकर एक साल में एक बार के लिए बढ़ाया जा सकता है। ऐसा क्यों? आपको सोचकर देखिए, प्रैक्टिकल सी बात है, देश में नेशनल इमरजेंसी लगी है, ऐसी कंडीशन में देश में चुनाव करवाए जा सकते हैं? ऑब्वियसली इट्स नॉट पॉसिबल. वो चीज पॉसिबल ही नहीं है कि देश में नेशनल इमरजेंसी चल रही है और हम चुनाव करवा रहे हैं, वो चीज पॉसिबल नहीं होती है। दैट्स वाई इस रूल को यहां पर बनाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। इसके बाद the extension can never be beyond six months from the date of the revocation of emergency. अब याद रखिए, ऐसी कंडीशन हो गई है कि लोकसभा के कार्यकाल को एक साल बढ़ा दिया, बट इन बिटवीन ही उसी समय क्या हुआ कि नेशनल इमरजेंसी को रिवोक कर लिया गया, बिकॉज अब वो सिचुएशंस नहीं रही, नेशनल इमरजेंसी को हटा दिया। तो क्या वो लोकसभा एक साल तक चलती रहेगी? बिकॉज उसको तो एडवांटेज मिल गया नेशनल इमरजेंसी का। ऐसा नहीं हो सकता। जिस दिन से रिवोक कर दिया, नेशनल इमरजेंसी को हटा दिया गया है, उस दिन से छह महीने से ज्यादा नहीं चल सकती फिर लोकसभा। ओके, ये प्रिविलेज नहीं दिया जा सकता है। ओके, छह महीने से ज्यादा नहीं चल सकती है। काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इंटरेस्टिंग सी चीज है, जानने में भी मजा आता है और है भी इंटरेस्टिंग। इसके बाद Parliament can make law on state subject and a law enacted by Parliament shall cease to operate at the expiry of six months. देखिए क्या कहता है, तो हम थोड़े से एग्जाम्पल से समझते हैं। नेशनल इमरजेंसी के टाइम पे हो ये रहा है कि सारे पावर्स किसके साथ पास में आ गए, सेंट्रल के पास आ गए, मतलब पार्लियामेंट के पास आ गए। अब जो पार्लियामेंट्स होती हैं वो अलग अलग राज्यों के लिए, मान लीजिए कि हमारे चार राज्य हैं, हम लेते हैं एमपी है, यूपी है, बिहार है और आसाम है। तो पार्लियामेंट क्या करती है, पार्लियामेंट के पास ये पावर आ जाता है कि वो राज्यों के लिए कानून बनाए, लॉ बना सकती है, ऑब्वियसली चीज है। अब ये यहां पर ये कहा गया है कि लॉ क्या हमेशा रहेगा, मतलब इमरजेंसी के टाइम पे अगर कोई लॉ मध्य प्रदेश के लिए बना लिया तो क्या वो मध्य प्रदेश के लिए कानून हमेशा रहेगा, इमरजेंसी हटने के बाद भी रहेगा? तो ऐसा नहीं है। यहां पर सीधा सीधा कहा गया है कि इमरजेंसी हटने के बाद वो जो कानून है, जो लॉ है, वो मैक्सिमम छह महीने तक रह सकता है, छह महीने के बाद वो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। सीधी सी बात है, बहुत कुछ डिफिकल्टी इसमें थी नहीं। यहां पर लिखा है after the revocation of national emergency to the extent of the incompetency. काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेशनल इमरजेंसी जब होती है तो याद रखिएगा स्टेट्स के सब्जेक्ट के ऊपर भी हमने तीन लिस्ट देखी थी, सेंट्रल एक थी हमारी यूनियन लिस्ट, दूसरी थी स्टेट लिस्ट, तीसरी थी कॉन्करेंट लिस्ट। तो याद रखिएगा इमरजेंसी के टाइम पे स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पे भी कानून बनाने का अधिकार किसके पास आ जाता है, ऑब्वियसली सेंटर के पास आ जाता है, बिकॉज स्टेट गवर्नमेंट तो होल्ड पे चली जाती है एक तरीके से। यहां तक आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। अब यहां पर हमने देखा था कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, याद रखिएगा स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट जो है हमारी वो ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है, स्टेट जो है वो थोड़ी सी कम स्ट्रांग रहती है। और कोई भी कानून अगर इन्होंने स्टेट के लिए बनाया है तो वो कानून छह महीने से ज्यादा नहीं चल सकता है अगर नेशनल इमरजेंसी को रिवोक कर दिया है तो। सिंपल सी बात है, बट बहुत इंपॉर्टेंट है और वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इस बात को पूछा भी गया है। अगला जो पॉइंट है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट ये है कि पूरे देश में अगर नेशनल इमरजेंसी लग जाती है तो फंडामेंटल राइट्स के ऊपर इसका क्या असर पड़ता है, बिकॉज देश में नेशनल इमरजेंसी लगी है, हमारे फंडामेंटल राइट्स का क्या होगा। ये चीज तो हमें पता है कि आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 के अंदर जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं उनको सस्पेंड नहीं किया जा सकता। इसके अलावा बाकी अधिकारों का क्या, अब ये जानना जरूरी है। और इसको लेकर पूरे संविधान में दो मेजर आर्टिकल्स दिए गए। देखिए हालांकि ये जो आर्टिकल्स हैं इनको लेकर क्वेश्चंस कई बार बड़ी एग्जामिनेशंस के अंदर पूछे गए, बट स्टिल पॉसिबिलिटीज पूरी बनती है कि सीडीएस के अंदर भी इन आर्टिकल्स को लेकर क्वेश्चन पूछे जा सके। और सबसे बड़ी बात है, आप जब भी किसी टॉपिक को पढ़ते हैं तो टॉपिक को समझने के लिए पढ़िए, आपकी अंडरस्टैंडिंग उससे बढ़ेगी, ये पॉइंट आपके माइंड में होना चाहिए। चलिए यहां पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आर्टिकल 358 की। आर्टिकल 358 ये कहता है कि जैसे ही देश में नेशनल इमरजेंसी लग जाती है तो आर्टिकल 19 के अंदर जो हमारे छह फंडामेंटल राइट्स है, जो छह फ्रीडम्स है बेसिकली, वो छह फ्रीडम हमारी सस्पेंड हो जाती है। बट ये केवल और केवल तभी होगी जब इमरजेंसी के जो ग्राउंड्स हैं या तो वो वॉर हो या एक्सटर्नल एग्रेशन हो। याद रखिएगा, मतलब एक्सटर्नल इमरजेंसी के कारण ही जो ग्राउंड्स अगर एक्सटर्नल है, या तो देश में वॉर छिड़ गया, युद्ध हो गया है, या एक्सटर्नल एग्रेशन हो गया है, बेसिकली बात करें कि दूसरे देश ने आक्रमण कर दिया, सिर्फ इन्हीं दो ग्राउंड्स के ऊपर आर्टिकल 19 के अंदर जो हमारी छह फ्रीडम्स है उनको सस्पेंड किया जा सकता है। अगर आर्म रिबेलियन वाला ग्राउंड है तो उसके ऊपर सस्पेंड नहीं किया जा सकता आर्टिकल 19 के अंदर जो छह फ्रीडम दे के रखी है उन्हें। काफी इंपॉर्टेंट चीज है बिकॉज ये काफी सोच समझ के चीज की गई है। क्यों किया गया ऐसा, आप खुद सोचिए कि अगर बार बार आर्म रिबेलियन बोल के अगर आर्टिकल 19 के अंदर जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए, छह बेसिकली जो फ्रीडम्स हैं उन्हीं को सस्पेंड कर दिया गया, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि पावर का मिसयूज भी किया जाए। दैट्स वाई चीज की गई है। इसके बाद आता है आर्टिकल 359। ये आर्टिकल भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बात करता है, this article authorise the president to suspend the right to move any court for the enforcement of the fundamental right during a national emergency. मतलब नेशनल इमरजेंसी के टाइम पर जब आपके सारे फंडामेंटल राइट्स को अवॉइड कर दिया जाता है, अवॉइड तो नहीं कह सकते हम, ये कह सकते हैं कि आपके सारे फंडामेंटल राइट जो हैं वो छीन लिए जाते हैं, आपके सारे फंडामेंटल राइट्स कैंसिल हो जाते हैं। बट यहां पर एक और चीज कही गई है कि एक्सेप्ट आर्टिकल 20 एंड 21, आप अपने दूसरे फंडामेंटल राइट्स को लेकर, उनकी बातों को लेकर कि मेरे पास ये अधिकार नहीं है, अधिकार छीन लिया गया है, इस पॉइंट को लेकर आप जुडिशरी के पास नहीं जा सकते कि हमारी जो जुडिशरी है वो रिट इशू कर देगी, सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के अकॉर्डिंग रिट इशू कर देगा और हमारा हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के अकॉर्डिंग रिट इशू कर देगा कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन कर दिया गया है, फंडामेंटल राइट्स को छीन लिया गया है। ऐसा नहीं किया जा सकता। बट इसमें एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है? आर्टिकल 20 एंड 20, आर्टिकल 20 एंड 21। इसका मतलब यह है कि अगर आर्टिकल 20 और 21 भी आपके सस्पेंड कर लिए गए हैं तो फिर आप कहां जा सकते हैं? जुडिशरी के पास जा सकते हैं। याद रखिएगा, ये एक बात कौन कर रहा है? आर्टिकल 359 कहता है। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। चलिए अब हम बात करते हैं स्टेट इमरजेंसी की, जिसे कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी के नाम से भी जाना जाता है और प्रेसिडेंट रूल के नाम से भी जाना जाता है। आर्टिकल 356 बात करता है स्टेट इमरजेंसी की। भले आर्टिकल 356 स्टेट इमरजेंसी की बात करता है, बट आर्टिकल 355 के अंदर वो सारी बातें बताई गई है कि किसी राज्य के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो जाने पर स्टेट इमरजेंसी क्यों लगती है। देखिए आर्टिकल 355 क्या कहता है, बहुत इंटरेस्टिंग सी बात कहता है। आर्टिकल 355 कहता है it is my duty to protect your you against internal और एक्सटर्नल एग्रेशन। ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है हमारा यूनियन, हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहा है। क्या कह रहा है? ये मेरी ड्यूटी है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी है, यूनियन की ड्यूटी है कि जितने भी स्टेट्स हैं वो उनको प्रोटेक्ट करेगा। किससे प्रोटेक्ट करेगा? इंटरनल अगर एग्रेशन हो रहा है, स्टेट के अंदर कोई समस्या आ रही है या बाहर का कोई एग्रेशन हुआ है, तो उससे प्रोटेक्ट कौन करेगा? ये यूनियन की ड्यूटी है, ये हमारे सेंट्रल की ड्यूटी होती है। इसमें एक और चीज कही गई है, to ensure that government in every state is carried out according to the provisions of the constitution की। भले ये प्रोटेक्ट तो करेंगे, ऑब्वियसली चीज है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी है, ये सारे स्टेट्स को प्रोटेक्ट करेंगे, सारे स्टेट्स के लिए बात करता है सेंट्रल गवर्नमेंट। बट यहां पर एक और चीज रखी गई है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो यूनियन है, वो ये भी देखेगा कि राज्यों के अंदर जो काम किया जा रहा है वो संविधान के अकॉर्डिंग किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। ऐसा तो नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गई है कि राज्य संविधान के अकॉर्डिंग काम ही नहीं कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो ऐसे टाइम पर यह सेंट्रल की ड्यूटी बनती है कि राज्य का जो कार्रवाई है, राज्य का जो कारोबार है, राज्य की जितनी भी चीजें जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो सारा का सारा वो अपने हाथ में ले ले। इसीलिए इससे रिलेटेड एक और आर्टिकल है, काफी इंटरेस्टिंग चीज है। ये आर्टिकल है आर्टिकल 365। ये दोनों काफी रिलेट करते हैं। देखिए आर्टिकल 365 क्या बोलता है, इसको पूरा नहीं पढ़ना है। इसमें जिस पॉइंट को मैंने हाईलाइट किया वो ये है, it shall be lawful for the president. देखिए यहां पर यह कहा गया कि whether where any state has failed to comply with और to give effect to any directions given in the exercise of the executive power of the union under any of the provisions of this constitution. संविधान के प्रोविजंस के अनुसार, संविधान के अकॉर्डिंग अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी राज्य सरकार को, किसी स्टेट गवर्नमेंट को कोई डायरेक्शन दिया है और उस डायरेक्शन को स्टेट गवर्नमेंट ना मानता नहीं है, उस डायरेक्शन को फॉलो नहीं कर रहा है, तो प्रेसिडेंट के पास ये अधिकार है, ये कानून के तहत उनको ये अधिकार है कि उस स्टेट का जो भी रूल्स है, रेगुलेशंस है, वो अपने हाथ में वो ले सकते हैं। यहां पर सीधा सीधा लिखा है, it shall be lawful for the president to hold that situation as arisen in which the government of the state cannot be carried on the accordance with the provisions of the constitution. मतलब ये कानून के तहत ये चीज सही होगी कि प्रेसिडेंट ये मान ले कि जो राज्य सरकार है वहां पर संवैधानिक मशीनरी फेल हो गई है और उसके बाद प्रेसिडेंट जो है उस पूरे राज्य का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपने हाथ में ले सकते हैं। आर्टिकल 365 इसकी सीधी सीधी बात करता है। अब हम आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर, इसकी प्रोसेस क्या है। देखिए सीधी सी बात है, नाम ही स्टेट इमरजेंसी, सीधी सी बात है। स्टेट इमरजेंसी इसलिए इसे कहा जाता है बिकॉज अगर किसी स्टेट में, किसी पर्टिकुलर राज्य के अंदर राज्य सरकार संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गई है, यहां पर प्रेसिडेंट के पास पावर होता है कि उस राज्य की पूरी बागडोर प्रेसिडेंट अपने हाथ में ले ले और राज्य के अंदर डिक्लेयर कर दे प्रेसिडेंट रूल। ऐसे टाइम पर क्या होता है? हाँ, ऐसे टाइम पर जो स्टेट असेंबली उसे डिसॉल्व भी किया जा सकता है, जरूरी नहीं है, डिसॉल्व किया भी जा सकता है। अब इसे लगाया कैसे जाता है, इसकी प्रोसेस क्या होती है, हम सभी जानते हैं, हमने पढ़ा भी है कि गवर्नर जो होते हैं वो कहीं ना कहीं सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं स्टेट्स के अंदर, राज्यों के अंदर जो गवर्नर होते हैं वो केंद्र सरकार के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, प्रेसिडेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर गवर्नर ये महसूस करे कि जिस राज्य के वो गवर्नर हैं उस राज्य का जो कामकाज है वो संविधान के हिसाब से नहीं चल रहा है, ये कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी पूरी तरीके से फेल हो गई है, राज्य सरकार संविधान के हिसाब से काम कर ही नहीं रही है, या सेंट्रल के डायरेक्शन पर भी वो काम नहीं कर रही है, सेंट्रल डायरेक्शन वही दे रहा है जो कि संविधान में लिखे, पर सेंट्रल के डायरेक्शन के हिसाब से अगर राज्य सरकारें काम नहीं कर रही है तो गवर्नर एक रिपोर्ट बना के दे सकता है रिटर्न के अंदर, या बिना रिपोर्ट के भी अगर हमारे देश के राष्ट्रपति जी को ये लगे।
इस एरिया के अंदर, इस राज्य के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी फेल हो गई है, तो उस एरिया के अंदर प्रेसिडेंट रूल डिक्लेयर किया जा सकता है, याद रखिएगा। बट यहां पर वही चीज है, कैबिनेट, कैबिनेट जो है वो बताएगी उनको कि यहां पर डिक्लेयर कर दीजिए, मत कीजिए, मन से चीजें नहीं होती ना, बताया है मैंने आपको। ऐसी कंडीशन के अंदर जो देश के राष्ट्रपति जी हैं वो प्रोक्लेम कर सकते हैं स्टेट इमरजेंसी का किसी भी राज्य के अंदर। अब ये जो प्रोक्लेमेशन है, वहां पर हमने देखा था नेशनल इमरजेंसी में 30 दिन के अंदर इसे पास होना था, बट यहां पर जो प्रोक्लेमेशन है इसको अप्रूवल मिल जाना चाहिए 2 महीने के अंदर, विद इन 2 मंथ इसको अप्रूवल मिल जाना चाहिए। लोकसभा और राज्यसभा दोनों से 2 महीने के अंदर इसे अप्रूवल मिल जाना चाहिए। अप्रूवल किससे मिलेगा? सिंपल मेजोरिटी से। यहां पर स्पेशल मेजोरिटी की जरूरत नहीं पड़ती है, सिंपल मेजोरिटी से अप्रूवल मिल जाना चाहिए। एक बार अप्रूवल मिल गया तो ये कितने टाइम तक रह सकता है? ये 6 महीने तक रहेगा, याद रखिएगा, कंटिन्यू रहेगा 6 महीने तक। मतलब एक बार अगर अप्रूवल मिल गया, जैसा कि नेशनल इमरजेंसी में 6 महीने तक था, वैसे ही स्टेट इमरजेंसी के अंदर भी 6 महीने तक ये रहेगा। मुझे बताइएगा कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा, ये मैं अभी पढ़ा चुका हूं आपको, 1 साल कर दिया गया था इस 6 महीने को, बताइएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर हमने देखा था कि नेशनल इमरजेंसी की तो कोई लिमिट ही नहीं थी, कितने भी टाइम तक ये रह सकता था। पर याद रखिएगा कि जब भी प्रेसिडेंट रूल की बात आती है, इसका एक लिमिटेशन है। इसका लिमिटेशन होता है मैक्सिमम 3 साल, कि मैक्सिमम ये 3 साल तक रह सकता है। मतलब एक बार अगर अप्रूव कर लिया तो 6 महीने, अगेन अप्रूव हुआ तो 6 महीने, ऐसे 6-6 महीने करके वो 3 साल तक रह सकता है। मतलब जो संसद है वो 6 बार अप्रूव कर सकती है। अगर आप ऐसे टोटल कैलकुलेशन करेंगे 6-6 महीने को लेकर तो 3 साल यहां पर हो जाएंगे। मैक्सिमम पीरियड प्रेसिडेंट रूल का है 3 साल, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक और डिफरेंस क्या आ गया, नेशनल इमरजेंसी का अप्रूवल के लिए 30 दिन चाहिए थे, यहां पर कितने महीने चाहिए? 2 महीने चाहिए। ओके, आगे बात करते हैं एक्सटेंड। अब सवाल यह आता है कि ठीक है 3 साल तो है, बट 3 साल के अंदर भी एक कंडीशन लगती है। अगर 1 साल से ज्यादा, याद रखिएगा 1 साल से ज्यादा किसी राज्य के अंदर राष्ट्रपति शासन आपको लागू करना है, स्टेट इमरजेंसी लेकर आना है, उसके लिए कंडीशन होती है दो पॉइंट्स, दो कंडीशन से जो फुलफिल करना चाहिए। पहली कंडीशन ये होती है कि proclamation of national emergency in the whole India और एनी पार्ट ऑफ स्टेट, की या तो पूरे देश में 1 साल से ज्यादा अगर बढ़ाना है तो उसके लिए पहली कंडीशन ये तो होती है कि या तो पूरे देश में नेशनल इमरजेंसी लागू है या देश के किसी एक पर्टिकुलर हिस्से में नेशनल इमरजेंसी लागू की गई है। समझ रहे हैं आप? 1 साल से ज्यादा अगर प्रेसिडेंट रूल को बढ़ाना है तो ऐसा नहीं किया जा सकता कि डायरेक्टली पार्लियामेंट का अप्रूवल ले लिया जाएगा 1 साल के बाद भी, नहीं, अप्रूवल लेना होगा, पर अप्रूवल के साथ साथ दो कंडीशंस का फुलफिल होना जरूरी है। पहली कंडीशन क्या है, या तो देश के किसी एक पर्टिकुलर हिस्से में या पूरे देश में नेशनल इमरजेंसी लागू है। और दूसरा कंडीशन ये होती है कि इलेक्शन कमीशन ये बोल दे, क्लियरिफाई कर दे कि भैया इस राज्य के अंदर जो राज्य की विधानसभा है उसके इलेक्शन कराना पॉसिबल है ही नहीं, बिकॉज कंडीशंस ठीक नहीं हुई है। जब ये दोनों कंडीशंस हो जाती है, ऐसी कंडीशन में जो स्टेट इमरजेंसी है, जो प्रेसिडेंट रूल है, उसे 1 साल से आगे बढ़ाया जा सकता है। बट स्टिल याद रखिए मैक्सिमम कितना हो सकता है, मैक्सिमम ये पीरियड हो सकता है 3 साल तक का। याद रखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा।
अब सीधी सी बात यहां पर वही होती है कि the president may dissolve the state legislative assembly और पुट इट अंडर सस्पेंशन। दोनों चीजें की जा सकती है, जरूरी नहीं है कि डिसॉल्व ही कर देगा, बट मोस्टली कंडीशन में ये होता है कि जो राज्य की विधानसभाएं होती हैं उन्हें सस्पेंड कर दिया जाता है, डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, बट डिसॉल्व भी किया जा सकता है। प्रेसिडेंट मे डिसॉल्व, वो डिसॉल्व भी कर सकते हैं या सस्पेंड कर सकते हैं स्टेट की असेंबलीज को। He may authorise the parliament to make laws on the behalf of the state legislature, जो ऑब्वियसली होता ही है कि वो स्टेट लेजिस्लेचर के बिहाफ के ऊपर पार्लियामेंट को ऑथोराइज कर देंगे कि भैया इस राज्य के अंदर, मान लो पंजाब के अंदर नेशनल प्रेसिडेंट रूल लगा है, तो पंजाब के लिए जितने भी कानून बनाएंगे वो कौन बनाएगा, हमारी पार्लियामेंट बनाएगी, सेंट्रल बनाएगी। भले ही ये लिखा है ही में, बट ऑब्वियसली ये होता ही है, इसलिए किया जाता है। इसके बाद it has no effect on the fundamental rights of the citizen. This point is very very important. National emergency के टाइम पे फंडामेंटल राइट्स पे इफेक्ट हो रहा था, बट जब हम बात करते हैं प्रेसिडेंट रूल की, फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि किसी राज्य के अंदर अगर प्रेसिडेंट रूल लगा है तो वहां के लोगों के फंडामेंटल राइट्स ही सस्पेंड हो जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। याद रखिए, बहुत बार ये चीज पूछी गई है, कंफ्यूजन भी होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अरे प्रेसिडेंट रूल लगा है, यहां पर फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन नहीं होगा आपके। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद कैसे रिवोक किया जा सकता है? प्रेसिडेंट, सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट अपनी विल पे जब भी उनको लगे ये इस इमरजेंसी को हटा सकते हैं, जब भी उनको लगे इस इमरजेंसी को ये हटा सकते हैं। याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, अब यहां पर एक और वो कंडीशन आ जाती है कि अगर लोकसभा उस समय पर नहीं है तो क्या किया जाएगा, लोकसभा डिसॉल्व हो गई तो वही कंडीशन है, सेम चीज होगी। लोकसभा अगर डिसॉल्व हो गई है तो राज्यसभा से 30 दिन में पास होना होगा इसको, तो राज्यसभा से 60 दिन के अंदर, बिकॉज यहां पर 60 दिन का क्राइटेरिया, 30 दिन का नहीं है, 2 महीने का क्राइटेरिया है। तो राज्यसभा को 2 महीने के अंदर इसको पास करना होगा और जैसे ही नई लोकसभा बनेगी, नई लोकसभा को 30 दिनों के अंदर इसे अप्रूवल फिर देना होगा। ओके, जो प्रोक्लेमेशन है उसका अप्रूवल 30 दिनों के अंदर देना होगा। सिंपल सी बात है, नेशनल इमरजेंसी के अंदर भी यही था और स्टेट इमरजेंसी के अंदर भी सेम ही चीज है। अब लास्ट इमरजेंसी हमारी आती है फाइनेंशियल इमरजेंसी, जो फॉर्चुनेटली अभी तक हमारे देश में एक बार भी नहीं लगी है। प्रेसिडेंट रूल की हम बात करें तो प्रेसिडेंट रूल काफी बार लग चुका है, 100 से ज्यादा बार। याद रखिएगा, 100 से ज्यादा बार ये अकेले पंजाब में लगा है। इसके अलावा मणिपुर के अंदर भी लगा है, लगभग 10 बार मणिपुर में लगा है, उत्तर प्रदेश में भी लगा हुआ है। तो याद रखिएगा, इस पॉइंट को कई बार पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा बार कहां लगा है, तो सबसे ज्यादा बार जो है वो पंजाब में लगा है, 100 से भी ज्यादा बार लगा हुआ है। ओके, अब बात करते हैं हम फाइनेंशियल इमरजेंसी की, वित्तीय आपातकाल। अभी वित्तीय आपातकाल होता क्या है पहले ये समझना जरूरी है। नाम से क्लियर हो रहा है फाइनेंशियल इमरजेंसी, कि अब देश की जो आर्थिक स्थिति है वो काफी खराब हो जाए। जैसे कोविड के टाइम पर क्या हुआ, देश के अंदर प्रोडक्शन बंद हो गया, लोगों के जॉब्स चले गए, पैसा आना बंद हो गया था। ऐसी कंडीशन के अंदर देश की जो आर्थिक स्थिति है वो लगातार खराब होती जा रही थी। अब कोई ऐसी कंडीशन आ जाती है कि भारत सरकार के पास फंड ही ना बचे या बहुत कम फंड बचे। जैसे 1991 के टाइम पर जब रिसेशन आया था तो ये कंडीशन आ गई थी। हालांकि उस समय पर भी हमारे देश के जो नेता थे उन्होंने देश को संभाल लिया, ऐसी चीज़ें नहीं हुई। हमारे देश के जो इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने भी देश को संभाल लिया। बट कई बार कंडीशन ऐसी हो सकती है कि देश में वित्तीय आपातकाल लगाना पड़े, कि देश में इतने फंड्स की कमी हो गई है, सरकार लोगों पे पैसा खर्चा नहीं कर पा रही है, जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको होल्ड कर दिया जा रहा है, ऐसी कंडीशन के अंदर वित्तीय आपातकाल लगाया जा सकता है। आर्टिकल 360 याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अब सेम चीज इसके अंदर भी होती है, यहां पर प्रोक्लेम कौन करेंगे? राष्ट्रपति जी इसका प्रोक्लेमेशन करते हैं। ऑब्वियसली हमारी जो कैबिनेट है उनके कहने पर ये करते हैं इसका प्रोक्लेमेशन। इसके बाद अप्रूव हो जाना चाहिए प्रोक्लेमेशन दो महीने के अंदर, सेम कंडीशन है प्रेसिडेंट रूल जैसी, सिंपल मेजोरिटी के साथ ही अप्रूव हो जाना चाहिए। बट इसमें भी कोई मैक्सिमम पीरियड ऑफ टाइम यहाँ पर नहीं होता है। ये छह महीने वाली बात भी इसमें नहीं है कि हर छह महीने के अंदर इसको रिवोक करवाना, हर छह महीने के अंदर इसको अप्रूव करवाना होगा, ऐसा भी कुछ नहीं होता है। याद रखिएगा इंडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम के लिए एक बार अगर देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी लग गई तो वो अप्रूवल का कंडीशन नहीं होता है कि हर छह महीने में करवाना होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बार अगर लग गई तो वो इनडेफिनिट पीरियड ऑफ टाइम के लिए रहती है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब इस इसमें होता क्या है बेसिकली, क्या चीजें होती है? सबसे पहली बात, जितने भी मनी से रिलेटेड मैटर्स हैं, चाहे फिर वो राज्य सरकारों के ही मैटर क्यों ना हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट को ही मनी से मैटर क्यों ना हो, मनी से रिलेटेड सारे मैटर्स का जो पावर है वो किसके पास चला जाता है? सेंटर के पास चला जाता है। जैसे कि यहां पर लिखा है ऑल मनी बिल्स और अदर फाइनेंशियल बिल्स, जितने भी मनी बिल्स हैं, फाइनेंशियल बिल्स हैं, प्रेसिडेंट अपने पास रख सकते हैं। ओके, सीधी सी बात है, अगर कोई राज्य सरकार ने कोई मनी बिल पास किया, मतलब स्टेट का जो कंसोलिडेटेड फंड है, स्टेट की राज्य की जो संचित निधि है, उससे पैसा उनको निकालना है, अब वो बिल पास होगा नहीं होगा वो सारा का सारा प्रेसिडेंट के हाथ में चला जाता है। क्यों भैया? देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी लगी हुई है, पैसा खर्चा कहाँ कर रहे हैं, क्यों निकाल रहे हैं, सारी चीजें पूछी जाएगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। इसके अलावा जो सैलरी और अलाउंसेस होते हैं, जो भी लोग सरकारी नौकरी के अंदर, अगर पर्टिकुलरली मैं बात करूं, सरकारी नौकरी में जितने भी लोग हैं, चाहे वो राज्य सरकार की नौकरी में हो, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में या स्टेट गवर्नमेंट की जॉब में, उनकी सैलरी को कम किया जा सकता है, लगभग सत्तर प्रतिशत तक कम किया जा सकता है। बहुत बड़ी बात है, सत्तर प्रतिशत तक कम किया जा सकता है। पेंशन अगर कोई मिल रही है, पेंशन को कम कर दिया जा सकता है, पेंशन रोकी भी जा सकती है, ओके, सैलरी पूरी भी रोकी जा सकती है, ये कंडीशन तक होती है यहां पर। इसके बाद the president may issue directions for the reduction of the salaries and the allowances of, किसकी सैलरी अलाउंसेस को खत्म किया जा सकता है, मैंने बता दिया, ऑल और any class of person serving in the union and the state. ये ऐसा कोई व्यक्ति जो राज्य सरकार के तहत या केंद्र सरकार की ड्यूटी में है, मतलब सरकारी नौकरी के अंदर जो है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की जो सैलरी है उन्हें भी कम किया जा सकता है। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। तो ये जो चीज थी वो किसके बारे में थी? वो थी हमारी फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में, और इसके बाद भी प्रेसिडेंट इसे वापस से हटा सकते हैं। तो ये पूरा पॉइंट था। इमरजेंसीज याद रखिएगा, तीन तरह की इमरजेंसीज हमने काफी डिटेल के अंदर पढ़ी है। अब हम क्या पढ़ेंगे? अब हम पढ़ेंगे आर्टिकल्स, जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, आइए उनके बारे में हम जानते हैं।
चलिए आगे बात करते हैं। आगे काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं भारतीय संविधान के अंदर जिनके पूछे जाने के चांसेस लगातार बने रहते हैं हर एग्जामिनेशन के अंदर, उन सारे आर्टिकल्स को हम एक बार देख लेते हैं। याद रखिएगा इन आर्टिकल्स को आपको सिर्फ समझना है, मगअप नहीं करना है। मेरा हमेशा से मानना रहा है कि मगअप करके आप किसी भी एग्जाम को क्लियर नहीं कर सकते हैं। समझिए चीजों को, अंडरस्टैंड कीजिए, उसके बाद अगर किसी भी तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा गया तो आसानी से आप इसका हल दे देंगे। पहले बात करते हैं आर्टिकल वन की। आर्टिकल वन काफी डिटेल में हमने समझा था। नेम्स दे के रखें, जितनी भी हमारी स्टेट्स हैं, जितनी भी यूनियन टेरिटरीज हैं, उनके नेम्स के बारे में बताया गया है, उनका एरिया कितना है वो बताया गया है, यूटीज के बारे में बताया गया है और उन सारी टेरिटरीज के बारे में भी बताया गया है जो कि हम आगे जाके एक्वायर कर लेंगे, जैसे कि पाकिस्तान, पाकिस्तान ऑक्यूपाई कश्मीर की मैं बात कर रहा हूं, ऑब्वियसली वो आगे जाके एक्वायर करेंगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए आर्टिकल थ्री। आर्टिकल थ्री काफी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये बात करता है जितनी भी एग्जिस्टिंग स्टेट्स हैं उनकी बाउंड्रीज को अल्टर किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है, नेम्स को चेंज किया जा सकता है, बाउंड्रीज को इंक्रीज किया जा सकता है, डिमिनिश किया जा सकता है। जितनी भी बाउंड्रीज हैं उनको कम भी किया जा सकता है, ज्यादा भी किया जा सकता है। जैसा कि अभी हमने देखा था कि जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, इन दोनों को अलग करके अलग अलग यूटी का दर्जा दिया गया। तो ये किसके द्वारा किया गया? ये आर्टिकल थ्री के द्वारा किया गया। और ये पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास ये पावर है। इसके बाद कुछ आर्टिकल्स इसमें सिटीजनशिप के हैं। सिटीजनशिप जो कि पार्ट टू के अंदर आती है, आर्टिकल पांच से लेकर आर्टिकल ग्यारह तक सिटीजनशिप की बात करता है, नागरिकता की बात करता है। हमारे देश में एकल नागरिकता है। इसमें दो ही आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है। पहला आर्टिकल है आर्टिकल नाइन, जो बेसिकली ये कहता है कि अगर किसी दूसरे पर्सन ने या किसी पर्सन ने जो भारत का नागरिक है उसने वॉलेंटरीली किसी दूसरे देश की नागरिकता को अपना लिया है तो उसकी इंडियन सिटीजनशिप जो है वो रिमूव हो जाती है। दूसरी बात आर्टिकल इलेवन। आर्टिकल इलेवन ये कहता है कि नागरिकता से संबंधित जितने भी कानून बनाए जाते हैं उन सारे कानूनों को बनाने का अधिकार किसके पास है? हमारी पार्लियामेंट के पास है, संसद के पास है। तो ये दो आर्टिकल्स आपको याद रखना है सिटीजनशिप के अंदर। आगे बढ़ते हैं। के बाद हमारे डीपीएसपी के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है जिसके बारे में कई बार मैंने आपको बताया। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है आर्टिकल 39 है, जो कि बात करता है equal justice and free legal aid की। ये बहुत एग्जामिनेशन में पूछा गया है। Equal justice and free legal aid का बेसिकली मतलब क्या होता है कि ये राज्य सरकार और केंद्र सरकार की ड्यूटी है कि अपनी सिर्फ फाइनेंशियल कंडीशन के कारण कोई भी व्यक्ति कानून से, जस्टिस से वंचित ना रहे। तो राज्य सरकार को ड्यूटी होती है कि सभी को equal justice and free legal aid provide की जाए। इसके अलावा आर्टिकल 14 बात करता है विलेज पंचायत की, डीपीएसपी के अंदर, इसे याद रखिएगा। आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करता है, यूसीसी। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि जिस तरीके से क्रिमिनल लॉस एक जैसे होते हैं, सिविल लॉस भी बराबर होना चाहिए। जैसे हिंदू मैरिज एक्ट अलग होता है, मुस्लिम मैरिज एक्ट अलग होता है, फैमिली लॉज अलग होते हैं, ये सारे अलग नहीं होने चाहिए, एक जैसे होने चाहिए। गोवा पहला राज्य था जहां पर यूसीसी को लागू किया गया था। इसके बाद आर्टिकल 45 याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बात करता है कि अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी छह साल से छोटे बच्चों को। ये इसकी बात कर रहा है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, आर्टिकल 48 एनिमल हस्बेंड्री की ये बात करता है, एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री की बात करता है, डीपीएसपी के ही ये आर्टिकल्स हैं। और लास्ट में जो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो है आर्टिकल 51, जो बात करता है promotion of international peace and security की। इसके बारे में भी मैंने आपको डिटेल में डीपीएसपी के अंदर बताया है, आप जाकर वो लेक्चर देख सकते हैं, काफी डिटेल में हमने इसके बारे में बात की है। आगे आर्टिकल 51 ए जो कि हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है, याद रखिएगा फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा 10 फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया था हमारे संविधान के अंदर, अभी जो है वो 11 हो गई है। तो ये जितनी भी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं याद रखिएगा, इनके बारे में एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पूछे गए। और स्पेसिफिकली ग्यारहवीं फंडामेंटल ड्यूटी जो कि एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2002 के द्वारा जोड़ी गई है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे बात की जाए आर्टिकल 52, ये कहता है कि हमारे देश में एक राष्ट्रपति होंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के रिलेटेड आर्टिकल है। आर्टिकल 61 इंपीचमेंट की प्रोसेस के बारे में बात करता है, राष्ट्रपति जी के ऊपर महाभियोग की जो प्रोसेस है उसकी बात कर रहा है। मुझे बताइएगा कि इंपीचमेंट का जो प्रोसेस है वो किस कंट्री के संविधान से लिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके बाद आर्टिकल 63 बात करता है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की, भारत के उपराष्ट्रपति जी की। और आर्टिकल 72 बात करता है पार्डनिंग पावर्स की, भारत के राष्ट्रपति की जो क्षमादान की शक्तियां हैं उनके बारे में आर्टिकल 72 बात करता है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट की हम यहां पर बात करते हैं, आर्टिकल 74 ये कहता है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पर ही हमारे देश के जो राष्ट्रपति जी हैं वो काम करेंगे। ओके, बहुत बार बहुत सारी एग्जामिनेशंस के अंदर ये पॉइंट पूछा गया है, तो याद रखना है। आर्टिकल 75 जिसके बारे में हमने डिटेल में बात करी थी कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो अपॉइंट किए जाएंगे प्रेसिडेंट के द्वारा, और जो दूसरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनको भी प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं, बट किसके एड और एडवाइस पे, देश के प्रधानमंत्री की एड और एडवाइस के ऊपर। ओके, ये पॉइंट आसान है। इसके बाद ये हमने देखा था किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा ये चीज कही गई है, मुझे बताइएगा, बिकॉज अभी हमने ये चीज समझी है। इसके बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं they are collectively responsible to the Lok Sabha, collectively responsible होते हैं हाउस ऑफ द पीपल्स के लिए। ये बहुत बार पूछा है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो किसके लिए कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो they are collectively responsible to the Lok Sabha. Next, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि किसी भी हाउस का मेंबर नहीं है वो छह महीने तक उस हाउस में रह सकता है। हाँ, छह महीने के अंदर उससे अपनी मेजॉरिटी मेजॉरिटी की बात की जाए वो भी ठीक है, बट मेजॉरिटी के अलावा अगर मैं सीधी सीधी बात करूं, छह महीने के अंदर उसको अपनी मेंबरशिप प्रूफ करनी पड़ती है। ये चीज भी कही गई है आर्टिकल 75 के अंदर ही।
नेक्स्ट हमारा है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जो कि आर्टिकल 76 के अंदर आते हैं। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल, वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर पूछा गया है। देखिए अटॉर्नी जनरल बेसिकली एक ऐसी पोस्ट होती है जो कि भारत सरकार को जुडिशियली रिप्रेजेंट करते हैं सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट के अंदर। आर्टिकल 76 इनकी बात करता है। ये बात की जाए कौन अपॉइंट करते हैं, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। इनकी जो कंडीशन है कि कौन अटॉर्नी जनरल बन सकता है, इसमें पहली कंडीशन ये होती है कि पांच साल तक वो भारत के अंदर किसी हाई कोर्ट के जज रहे हों। याद रखिएगा पांच साल तक, हो सकता है कि तीन साल किसी एक हाई कोर्ट में रहे हैं, दो साल किसी दूसरे हाई कोर्ट में रहे, ये भी चल जाएगा। टोटली पांच साल तक किसी भी हाई कोर्ट के जज रहे हों या दस साल तक हाई कोर्ट्स के अंदर एडवोकेट रहे हों, मतलब पांच साल किसी एक हाई कोर्ट में, तीन साल किसी एक हाई कोर्ट में, दो साल किसी एक हाई कोर्ट में, इस तरीके से भी अगर दस साल कंप्लीट करे हैं इन्होंने तो भी ये एप्लीकेबल या कह सकते हैं कि एलिजिबल होते हैं। इसके बाद तीसरी जो कंडीशन होती है वो ये होती है कि वो एमिनेंट जूरिस्ट हो, प्रेसिडेंट की नजर में कानून के बहुत बड़े ज्ञाता हों। ये पॉइंट भी यहां पर रहता है, याद रखिएगा। इसके अलावा फर्स्ट अटॉर्नी जनरल थे एम सी स्टेलवेट, और अभी जो करंट अटॉर्नी जनरल है सोलवे, उनका नाम है आर वेंकट रमना। याद रखिएगा आर वेंकट रमनी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये उन्हीं का पिक्चर है, एग्जाम में पूछा गया। टेन्योर इनका फिक्स नहीं होता है। अब अटॉर्नी जनरल को लेकर एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना, वो पॉइंट मैं आपको बता देता हूं। हालांकि आगे जब हम अटॉर्नी जनरल को डिटेल में पढ़ेंगे तो उनके बारे में हम इस बारे में बात भी करेंगे। अटॉर्नी जनरल को पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में बोलने की परमिशन होती है, याद रखिएगा। अटॉर्नी जनरल पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में बोल सकते हैं, आगे हम पढ़ेंगे इसके बारे में। इसके बाद एक और पोस्ट होती है जिसे कहा जाता है सॉलिसिटर जनरल। ये अटॉर्नी जनरल के नीचे होते हैं। अब सॉलिसिटर जनरल जो है वो सेकंड हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं। पहले कौन होते हैं हमारे? अटॉर्नी जनरल होते हैं। Solicitor general second highest law officer होते हैं। ये सबॉर्डिनेट होते हैं अटॉर्नी जनरल के, और ये भी सरकार को एडवाइस देते हैं लीगल मैटर्स के ऊपर। इनको तीन साल के लिए अपॉइंट किया जाता है, और अपॉइंट करने के लिए कौन अगला अटॉर्नी जनरल होगा और कौन अगला सॉलिसिटर जनरल होगा, ये डिसाइड कौन करता है? ये एक कमेटी डिसाइड करती है, ओके। और इस कमेटी के हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर। याद रखिएगा एक स्टैट्यूटरी पोस्ट है, संवैधानिक पोस्ट नहीं है। अटॉर्नी जनरल एक संवैधानिक पोस्ट थी, बट सॉलिसिटर जनरल एक स्टैट्यूटरी पोस्ट है, मतलब संविधान में इस पोस्ट का जिक्र नहीं है। भारतीय संविधान के अंदर पार्लियामेंट ने अलग से कानून बना के इस पोस्ट को लाया गया है ना, तो याद रखिएगा स्टैट्यूटरी पोस्ट है। आगे बात कीजिए, आर्टिकल 78 बात करता है पार्लियामेंट के, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है, जो देश के प्रधानमंत्री हैं, उनकी ड्यूटीज के बारे में, उनके पावर के बारे में बात करता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कहता है कि देश के प्रधानमंत्री जी का ये कर्तव्य है, और हमारे राष्ट्रपति जी जो हैं ये उनके पास एक पावर भी है कि देश में क्या चल रहा है, जो मैटर्स होते हैं उन मैटर्स को लेकर वो हमारे देश के राष्ट्रपति जी को इन्फॉर्म करेंगे। देश के राष्ट्रपति जी किसी भी मैटर के ऊपर, देश का कोई भी मैटर है उसको लेकर प्रधानमंत्री जी से उसकी रिपोर्ट मांग सकते हैं। ये आर्टिकल 78 कहता है। आर्टिकल 79 कहता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट की। आर्टिकल 108 जॉइंट सिटिंग की बात करता है। बहुत डिटेल में हमने जॉइंट सिटिंग को पढ़ा है कि कब कब जॉइंट सिटिंग हो सकती है। पार्लियामेंट के अंदर मैंने बहुत ज्यादा डिटेल के अंदर आपको बताया। ओके, आर्टिकल 79 संसद के बारे में बताता है कि संसद तीन चीजों से मिलकर बनी होगी, लोकसभा, राज्यसभा और देश के राष्ट्रपति, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, आर्टिकल 110 मनी बिल के बारे में है। आर्टिकल 112 बजट के बारे में, हालांकि बजट जैसा शब्द हमारे संविधान में नहीं है, बजट की जगह जो शब्द है उसे क्या कहा जाता है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। याद रखिएगा, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बजट जैसा शब्द संविधान में नहीं है। इसके बाद आर्टिकल 123, ये बेसिकली ऑर्डिनेंस के पावर की बात करता है हमारे देश के राष्ट्रपति जी के। राष्ट्रपति के ऑर्डिनेंस की पावर की बात कौन करता है, आर्टिकल 123। इसी तरीके से आर्टिकल 124 बात करता है establishment and constitution of supreme court. Supreme court का जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 124। नोट कर लीजिएगा, बहुत बार एग्जामिनेशंस के अंदर कई बार पूछ लिया जाता है। इसके बाद आर्टिकल 143 है। आर्टिकल 143 प्रेसिडेंट के एडवाइजरी पावर की बात करता है कि प्रेसिडेंट जो है वो कानून के किसी भी मुद्दे के ऊपर सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकते हैं। आर्टिकल 148 बात करता है सीएजी की। आर्टिकल 153 बात करता है गवर्नर ऑफ स्टेट्स की। और इसमें गवर्नर ऑफ स्टेट्स के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो होता है आर्टिकल 161। ये आर्टिकल ये कहता है कि जिस तरीके से देश के राष्ट्रपति जी के पास आर्टिकल 72 के तहत क्षमादान की शक्ति है, वैसे ही देश के गवर्नर के पास भी, अलग-अलग राज्यों के जो अलग-अलग गवर्नर होते हैं, जो राज्यपाल होते हैं, उनके पास भी क्षमादान की शक्ति होगी। इसके बाद आर्टिकल 165 बात करता है एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट की। आर्टिकल 168 याद रखिएगा बात करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव स्टेट्स की। आर्टिकल 170 बात करता है कंपोजिशन ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज की। और आर्टिकल 171 बात करता है कंपोजिशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की। मुझे बताइएगा कि लेजिस्लेटिव काउंसिल का मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितना हो सकता है, कमेंट के अंदर बताइएगा। इंपॉर्टेंट चीज है, पूछा गया है और मैंने बताया भी है, काफी डिटेल में बताया है आपको। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, आर्टिकल 165 हमने देख लिया है। अगला है आर्टिकल 213। आर्टिकल 213 बात करता है गवर्नर के ऑर्डिनेंस पावर की। आर्टिकल 123 बात कर रहा था राष्ट्रपति के ऑर्डिनेंस पावर की, और आर्टिकल 213 बात करता है गवर्नर के ऑर्डिनेंस पावर की। ओके, इसी तरीके से आर्टिकल 214 ये बात करता है हाई कोर्ट्स की। देखिए अभी हमने क्या देखा था, आर्टिकल 124 बात कर रहा था सुप्रीम कोर्ट की, आर्टिकल 214 बात करता है हाई कोर्ट्स की। देखिए थोड़ा से नंबर्स को आपको चेंज करना है, आर्टिकल्स आपके खुद ब खुद आपको याद हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल 226। कई बार हमने इसकी बात की है कि हाई कोर्ट के रिट इशू करने का पावर की बात करता है। याद रखिएगा हाई कोर्ट का रिट इशू करने का पावर सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा है। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट्स के केस में रिट इशू कर सकता है, जबकि हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट्स के अलावा कोई लीगल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, उसको लेकर भी रिट इशू कर सकता है। तो हाई कोर्ट का पावर यहां पर रिट्स को लेकर थोड़ा सा ज्यादा है। आर्टिकल 231 बात करता है establishment of common high courts for two और मोर स्टेट्स।
दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है। इसकी बात करते हैं आर्टिकल 231। हमने देखा था सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, सातवें संवैधानिक संशोधन के तहत इस बात को कहा गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। आगे हम बात करते हैं, ये सारे आर्टिकल्स पंचायत के हैं, आप देख लीजिएगा। इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि रिजर्वेशन वाला आर्टिकल 243 डी रिजर्वेशन की बात करता है, आर्टिकल 243 एच टैक्सेशन की बात करता है और आर्टिकल 243 टेन्योर की बात करता है, याद रखिएगा। इसके अलावा आगे हम देखेंगे आर्टिकल 243 आई फाइनेंशियल पावर की बात करता है, आर्टिकल 243 के इलेक्शंस की बात करता है। ये मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा। पंचायती राज का और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के जब हम लेक्चर्स को देखेंगे तो हम काफी डिटेल में समझेंगे। उसी तरीके से आर्टिकल 243 जो पार्ट 9 ए के अंदर है, उसके अंदर हम देखेंगे कि आर्टिकल 243 पी से लेकर आर्टिकल 243 जेड बी तक हमने, जेड जी तक बेसिकली हमने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस की बात की है। हालांकि आपको ये मगअप नहीं करने, सिर्फ आपके एक नॉलेज के लिए ये वाले आर्टिकल्स में लेकर आया हूं। आगे बात करेंगे हम, आगे काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स अब आने वाले। जैसे बात करें आर्टिकल 266 की, आर्टिकल 266 किसकी बात करता है? आर्टिकल 266 बात करता है भारत की संचित निधि की। आर्टिकल 267 बात करता है कंटिजेंसी फंड की, और आर्टिकल 280 बात करेगा फाइनेंस कमीशन की। याद रखिएगा, फाइनेंस कमीशन देश का पांच साल का इसका टेन्योर होता है और देश के जो राष्ट्रपति जी हैं वो इसका गठन करते हैं। पूछा गया एग्जामिनेशंस के अंदर, कमीशंस को भी हम डिटेल में समझेंगे। नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आर्टिकल 312, ये बात करता है ऑल इंडिया सर्विसेज की। ऑल इंडिया सर्विसेज को लेकर राज्यसभा के पास ज्यादा पावर है। ओके, अगर कोई नई सर्विसेज को लेकर आना है ऑल इंडिया सर्विसेज में, तो राज्यसभा उस नई सर्विसेज को लेकर आने के लिए पहली बार प्रस्ताव रख सकता है, लोकसभा नहीं रख सकती, राज्यसभा रख सकती है, पावर है राज्यसभा के पास। इसके अलावा आर्टिकल 315 जो है वो यूपीएससी एंड स्टेट पीसीएस की बात करता है। आर्टिकल 324 बात करता है इलेक्शन कमीशन की, चुनाव आयोग की बात करता है। आगे बात करें आर्टिकल 330, ये रिजर्वेशन की बात कर रहा है, एससी और एसटी के रिजर्वेशन की बात करता है लोकसभा के अंदर। आर्टिकल 331 बात करता है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेशन की लोकसभा में, सब बता चुका हूं मैं। आर्टिकल 332 बात करता है reservation of seats of ST and SC in legislative assembly, राज्यों की विधानसभाओं में रिजर्वेशन की बात करता है आर्टिकल 332 और 333 बात करता है राज्यों की विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिजर्वेशन की। ओके, आगे नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, आर्टिकल 338 ये बात करता है national commission for schedule caste. Article 338 A याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, ये बात करता है national commission for schedule tribe. Article 338 B बात करता है national commission for backward classes. Clear है? और इसमें काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसको लेकर क्वेश्चन पूछे गए, वो है आर्टिकल 351। आर्टिकल 351 ये कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को हिंदी लैंग्वेज को डेवलप करना चाहिए, इसके लिए डायरेक्शंस देते हैं, हिंदी के प्रमोशन के लिए आर्टिकल बात करता है। इस आर्टिकल को लेकर कई बार विवाद भी हुए हैं, क्योंकि जो नॉर्थ, अगर हम बात करें सदर्न स्टेट्स की, तो इस आर्टिकल को लेकर थोड़ी सी परेशानी वहां पर रही है और कई बार विवाद भी हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लास्ट के कुछ आर्टिकल्स हैं हमारे। आर्टिकल 352 बात करता है नेशनल इमरजेंसी की, 356 बात करता है प्रेसिडेंट रूल की, और आर्टिकल 360 बात करता है फाइनेंशियल इमरजेंसी की। तो ये सारे आर्टिकल्स हमने देख लिए हैं, इन आर्टिकल्स को हम ऑलरेडी डिटेल में पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने सिर्फ आपको अभी अंदाजे के लिए बताया है कि आप ये आर्टिकल्स को ध्यान में रख कर जाइएगा, डिटेल में ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। चलिए, तो ये पूरा लेक्चर था, बहुत इंटरेस्टिंग सी चीजें हमने पढ़ी, Important Amendments पढ़े, इमरजेंसी के बारे में जाना है, अटॉर्नी जनरल के बारे में पढ़ा है, बट चिंता मत कीजिए, attorney general, solicitor general, advocate general, ये सारी जितनी भी पोस्ट हैं इनके बारे में अलग से लेक्चर होगा। अगर आप बाद में इस लेक्चर को देख रहे हैं तो आपको प्लेलिस्ट के अंदर अलग से एक लेक्चर मिल जाएगा, जहां पर सारे इंपॉर्टेंट कमीशंस और सारे इंपॉर्टेंट पोस्ट के बारे में मैंने बता दिया है, जिनके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस सबसे ज्यादा है। चलिए, आप सभी अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर था, स्पेसिफिकली अमेंडमेंट्स याद रखिएगा, और जिन अमेंडमेंट्स को मैंने बोला है कि ये काफी इंपॉर्टेंट है उनको पहले करिएगा, ठीक है। बाकी अमेंडमेंट्स को आप रहने देंगे तो चल जाएगा, कोई इशू नहीं है, पर जो Important Amendments है उनको आपको पहले करना है। चलिए, आपसे मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई होगी, डिटेल में आप पढ़ाई करते रहिए और बिलीव मी, अगर आप इसी तरीके से मेहनत करते रहेंगे तो एक दिन आपको सफलता जरूर मिलेगी। चलिए, मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।